अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, aneeza novel में आपका welcome है। जिन लोगों ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रहे और सिर्फ ऐसे सुन रहे हैं। प्लीज़ ऐसा ना करें, चैनल सब्सक्राइब करें और शेयर करें, लाइक करें, अच्छे अच्छे कमेंट्स करके आप सपोर्ट तो वैसे करते ही हों, बस करते रहे, साथ देते रहें। और करते हैं नॉवल स्टार्ट। नॉवल नेम है wajibul mohabbat by maheen Malik, episode 10। सब कुछ क्लियर हो चुका था। कॉटेज में फैला धुआं भी ख़त्म हो गया, मगर सब अपनी अपनी जगह साकित खड़े थे। मलिक बला वाले शहंशाह की मौजूदगी और इन बहादुर लड़कियों की बहादुरी पर दंग खड़े थे, जबकि वो तीनों ये सोचकर साकित खड़ी थी कि आज ये क्या हुआ है उनके साथ। तभी आर्यन आगे बढ़ा, उसे साकित खड़ी azra के सर पर हाथ रखा। azra चौंक कर संभली, दिल व दिमाग गुजरी सोचों से आज़ाद हुआ। उसे बेसाख्ता नज़र उठाकर आर्यन के पीछे वाले कमरे की ओर में देखना चाहा। वहाँ कोई है या वहाँ कोई है क्या प्रिंसेस? आर्यन ने जितनी नरमी से पूछा, azra ने गर्दन नफ़ी में हिलाई। आप ठीक हो और ये सब? इस अगले सवाल पर सोया दिमाग आखिर बेदार हुआ। azra ने आंखें उठाकर आर्यन को देखा और फिर इर्द गिर्द देखती भागती पीछे खड़ी amima और afaf के गले लगी। तुम दोनों ठीक हो? इनके चेहरे, गर्दन और हाथों पर हाथ लगाते azra जिस अंदाज में पूछ रही थी, इन सबको ही इस पर रश्क आया था। आप ही हम ठीक है, बस आप इन सब के गुस्से से बचा लीजिएगा। amima के बोलने के बाद ही afaf ने भी इसके कान में सरगोशी की, जिसे सभी सुन चुके थे और मुस्कुरा दिए। मगर taha सुर्ख आंखों से बस उसे देखे जा रहा था। आप सब मेरी बातें सुने, दिल और afaf मेरे कहने पर मेरे साथ आई थी। आप में से कोई भी इन्हें कुछ नहीं कहेगा। अगर किसी को डांटना है तो मुझे डांट लें। azra भराए हुए लहजे में बोली। आर्यन जानता था उसकी सारी बहादुरी अब बस ख़त्म हो चुकी है, इसलिए आगे बढ़ते उसने azra को अपने मजबूत हसार में ले लिया और azra उसके हसार में आती रो पड़ी। वही दूसरी तरफ amima Faisal की खुली बाहों को देखती उसकी तरफ आई। I am sorry dad, मैं बिना बताए चली गई। amima Faisal के कंधे से लगती इतनी मासूमियत से बोली। हमज़ा उसकी मासूमियत पर सदके वारी हुआ था। खबरदार फैसल, अगर तुमने मेरी बेटी को डांटा भी तो। फैसल ने कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे, हमज़ा amima को हसार में लेता बोल पड़ा, मुझे अपनी बेटी पर फ़ख्र है हमज़ा, मुझे खुशी हुई ये देखकर कि वो अपनी हिफाजत खुद कर सकती है, मगर फिर भी आज के बाद ये कदम दोबारा नहीं उठाना। हमज़ा भी फ़ौरन बोला। amima marslin की तरफ बढ़ी। उसके हसार में आते amima को लगा वो हर तकलीफ़ और दुश्मनों से कोसों दूर आ गई है। डैड, मम्मा हम ठीक हैं, तो आप रो क्यों रही हैं? ntasha के हिसार में खड़ी afaf मासूमियत से बोली, यहाँ आओ गुड़िया। marslin ने amima के गर्द बाजू रख के afaf के पास बुलाया। भाई मेरा नाम afaf है, गुड़िया तो तूबा आनी है। afaf उसके हिसार में आई, आंखें टपटपा कर कहती, इन सबको हंसने पर मजबूर कर गई। मेरी प्रिंसेस बहुत क्यूट है ना, इसीलिए मैं गुड़िया कहता हूँ। मरसलीन उसके सर पर हाथ रखे इंतहाई मोहब्बत से बोला, और आपकी azra आपी जितनी बहादुर नज़र आती उतनी ही हसास भी है। आप तीनों के लिए वो रो नहीं रही है, वो जो खौफ था आप लोगों को खोने का, वो इसके असर को रो कर ज़ाहिर कर रही है। नहीं मेरी azra आपी बहुत बहादुर है। मरसलीन के बोलते ही afaf गफी से बोली, हाँ हाँ वो बहुत बहादुर है गुड़िया, आप मुंह नहीं बनाओ। amima उसे देखते पीछे मुड़ी। मरसलीन और taha azra की तरफ आए। प्रिंसेस दोनों एक ज़बान बोले। azra ने नज़र उठाकर मरसलीन और taha की तरफ देखा और taha के बढ़ाए हाथ पर हाथ रखती कंधे पर सर रखे नम आंखों से मरसलीन को देखती बोली, आप नाराज़ हैं मुझसे? नहीं, कोई भी नाराज़ नहीं प्रिंसेस, रोना बंद करो, चलो बिल्कुल अभी अच्छी नहीं लगती। मरसलीन मुस्कुराता उसके सर पर हाथ रखे खड़ा था तो taha इसके आंसू पोंछ रहा था। इसमें तो मलिक वाला वालों की जान बसती थी। आर्यन, हमजा, फैसल, वकास और मलाइका इनका प्यार देख मुस्कुराए थे। बस बस ये इमोशनल सीन बंद करो, मुझे तो नींद आने लगी है। ntasha amima को पास खड़ा करती azra को घूर कर बोली, क्यों आप ही आप जेलस हो रही हैं? इसे मरसलीन को देखते कहा तो सब हंस दिए और वो दोनों ही गड़बड़ाए थे। आप इस तूफान को साथ नहीं लाए क्या? azra ने पहले इर्द गिर्द देखा, फिर आर्यन और मरसलीन को देखते पूछा, अभी तो यही था। taha ने भी गर्दन मोड़ते कहा और वो अहमर भी नज़र नहीं आ रहा। वकास भी बोला था। किचन से आती आवाज़ों पर सबके कान उठे थे। तभी इन सब ने किचन की तरफ रुख बढ़ाया, जहाँ yahiya और अहमर बिखरे किचन में शेल्फ पर बैठे खाना खा रहे थे। वो दोनों अपनी दुनिया में मगन थे। तभी किचन के दहाने पर इन सबको खड़ा देख वो दोनों ही शेल्फ से उछल कर नीचे उतरे। मुझे yahiya लेकर आया था, अहमर ने आर्यन को देखते कहा। ऐसे तो नहीं देखे बड़े पापा। yahiya प्लेट रखते जितनी मासूमियत से बोला वो सब अश अश कर उठे। आप लोगों की प्रिंसेस को ढूंढने के चक्कर में हम बेचारे सुबह से भूखे मारे गए थे। बस बस तुम्हारी जितनी फिक्र है ना हमें पता है, ऐसी बातें ना करो ब्लैक रोज, सुबह से पागलों की तरह मारे मारे फिर रहे हैं हम सब और तुम्हें कोई कदर ही नहीं है। तुम्हें भी नहीं है कदर yahiya। azra ने बात का रुख कहीं और किया था। वहाँ मजीद जंग छिड़नी थी और किसी का मूड ख़राब होता। ntasha बोल उठी, हमें अब वापस चलना चाहिए, रात बहुत गहरी हो गई है। जहाँ वह बोली yahiya सबसे पहले वहाँ से निकला था। वो बाहर आया जहाँ amima किसी लड़की के साथ खड़ी थी। ये लड़की कौन है? वो करीब आके पूछने लगा, मगर amima खामोश खड़ी रही। तभी आर्यन और बाकी सब बाहर आए और तब फैसल के पूछने पर उन्होंने अलिफ ते ये से सारी बातें इनके गोश गुजार कर दी। मगर इस दौरान अहमर की खा जाने वाली नज़रें अनीरा की तरफ थी। वो सब वहाँ से निकले और रात के बारह बजे वला वापस पहुँचे थे, जहाँ ज़ारा, तूबा और हयाम उनके इंतज़ार में पल पल गिन रही थी। इन तीनों ने इन सबसे भी माफ़ी मांगी थी। सबने खुशगवार माहौल में खाना खाया। रात के दो बजने वाले थे। वो सब अभी लॉन्च में बैठे बातें कर रहे थे। अहमर और अनीरा वापस जा चुके थे। इनका टकराव नहीं हुआ था। afaf ने इनका कहकर अपने कमरे के लिए उठी।
थोड़ी देर बाद ही ताहा भी थकन का कहता कमरे की तरफ चला गया। हयाम की नज़रें बार बार आर्यन की तरफ उठ रही थी, जो ला ताल्लुक बना बैठा था। तभी yahiya ने azra को मुखातिब किया, वैसे ब्लैक रोज़ तुम लोग गई क्यों थी वहाँ? मेरा मतलब है हमें बता सकती थी, सब साथ जा सकते थे, बड़े पापा, गार्ड्स। yahiya के जुमले पर सबने azra की तरफ देखा। इस सवाल का जवाब मुझे भी चाहिए। और मुझे भी क्या, ntasha और marslin भी बोल उठे। azra ने आर्यन और हयाम को देखा, फिर नज़रें झुका ली। मैं तंग आ गई हूँ इस माहौल से, इन बेवक्त पीछे पड़ने वाले दुश्मनों से। गार्ड, बॉडीगार्ड, ये सब मुझे मेंटली लो फील कराने लगे हैं। azra का लहजा हुनूज़ नरम था, वो किसी का दिल नहीं दुखाना चाहती थी। मगर दूसरी तरफ आर्यन ने बेयकीन नज़र मलाइका, वकास, हमज़ा और फैसल की तरफ उठाई, जो सर झुका गए, जैसे इस सब में इनकी कोई गलती हो। मगर जो भी था, जैसा भी था, वो इनका काम नहीं, फ़र्ज़ था जो इन्हें हर हाल में पूरा करना था। मगर इस सब में वो ये भूल गए थे कि इनके बच्चे बहादुर ही सही, मगर वो भी आम बच्चों जैसी ज़िंदगी डिज़र्व करते थे। ntasha और marslin ने बेसाख्ता एक दूसरे की तरफ नज़र उठाई। yahiya ने amima की तरफ देखा, जो फ़ौरन से पहले रुख मोड़ गई। कुछ देर मज़ीद वहाँ बैठने के बाद वो सब अपने अपने कमरों में जा चुके थे। वो गीले बाल सुखाकर बेड की तरफ आई, मगर अगले ही लम्हे ताहा को दीवार के साथ टेक लगाए खड़े देख afaf के पैरों तले से जैसे ज़मीन निकली थी। वो छींक मारती इससे पहले ताहा ने उसके मुंह पर हल्का सा हाथ रखा। अगर तुम्हारी ज़रा सी भी आवाज़ निकली तो मैं तुम्हारा भेजा उड़ा दूंगा। दो कदम पीछे हटते उसने इंतहाई बेरुखी से कहा। afaf ने आंखें फैलाए पहले उसे देखा, फिर खुले दरवाजे की तरफ देखा। इसे जैसे ही भागना चाहा, ताहा उसके रास्ते में हाइल हुआ। आप क्यों रात के इस वक्त जिन की तरह मेरे कमरे में आके मुझे डरा रहे हैं? afaf की आवाज़ में नमी घुली। ताहा की सुर्ख अंगारा बनी नज़रें इसके अवसान खता कर रही थी। तुम किसकी इजाज़त से मलिक वाला से बाहर निकली थी? जवाबन ताहा ने उसकी बाजू दबोचते खड़क लहजे में सवाल किया। अगर तुम्हें कुछ हो जाता तो मुझे बताओ कौन जिम्मेदार होता? मेरा क्या होता? तुम सिर्फ अपना क्यों सोचती हो, मेरे बारे में क्यों नहीं सोचती? क्या मैं कोई इम्पोर्टेंट नहीं रखता तुम्हारी लाइफ में? क्या तुम मुझे सिर्फ इतना ही खबर दे दो कि तुम कहाँ जा रही हो? मुझे azra आपी ने मना किया था, afaf ढिटाई से बोली। वो शायद उसकी बेबसी से लुत्फ़ उठा रही थी, जो इस वक्त ताहा की नज़रों में ही नहीं बल्कि लहजे में भी साफ झलक रही थी। आज के बाद तुम मलिक वाला से बाहर नहीं जाओगी। मैं कल ही गार्ड से कह दूंगा तुम कहीं भी नहीं जाने से पहले मुझसे इजाज़त लोगी और फिर जाओगी, वरना तुम्हें गार्ड बाहर जाने नहीं देगा। ताहा इसका बदला रवैया देख बस इतना ही कह सका, वरना जो तूफान अभी इसके अंदर मचा हुआ था वह afaf की सोच से भी ज़्यादा भयानक था। इसके फैसले पर afaf ने गर्दन मोड़ कर उसे देखा। आपकी बीवी ज़रूर बनने वाली हूँ, मगर इसका मतलब ये नहीं कि आप कहेंगे सांस लो तो मैं सांस लूँगी, वरना नहीं लूँगी। वो तेज़ लहजे में बोलती गई, ये सोचे बगैर के सामने वाले पर क्या गुजरेगी। ताहा इसकी टोन पर हैरत में मुब्तला कदम पीछे ले गया और सोफे पर गिरने वाले अंदाज में बैठा। afaf ने अजीब नज़रों से उसके झुके सर को देखा। नज़र सर से फिसलती उसके चेहरे पर रखे हाथों से होती जूतों पर रुक गई, जहाँ फर्श पर कतरा नुमा कुछ गिर रहा था।
उसे लम्हा लगा समझने में वो आंसू थे। ताहा मीर रो रहा था। जल्लाद भी रोते हैं, वो सोच कर रह गई। वो जो कब से अंदर ही अंदर जब्त कर रहा था, इस लड़की ने उसकी हिम्मत तोड़ दी थी। वो रो दिया था सिर्फ इसे खोने के डर से। उसकी सिसकियाँ सुने अफाफ की हालत अजीब हो रही थी। वो धीमे कदम उठाती उसके पास पहुंची और ताहा के करीब घुटनों के बल नीचे बैठी। मैं तो सिर्फ आपसे आप जैसी बातें कर रही थी, जैसे आप मुझ पर रौब झाड़ते हैं, गुस्सा करते हैं। मैं तो नहीं रोती, फिर आप क्यों रो रहे हैं? इसके रोने से तंग आती अफाफ पटर पटर बोली थी। ताहा ने सुर्ख नज़रें उठाकर सामने बैठी लड़की को बगौर देखा। नीले रंग की घुटनों तक आते फ्रॉक में वो गीले उलझे बालों को हाथ की मदद से पीछे करती आंखों में उलझन लिए उससे सवाल करती उसे कोई छोटी सी बच्ची लग रही थी। बेसाख्ता उसने उसके कंधों को थामे उठाया और इसे सोफे पर बिठाए खुद घुटनों के बल उसके करीब बैठ गया। अफाफ का अपना मुकाम उसकी नज़रों में कहीं बहुत ऊंची जगह पर महसूस हुआ था। वहाँ जहाँ इसके अलावा और कोई नहीं था जहाँ रहने का हक ताहा मीर ने सिर्फ अफाफ रज़ा को दिया था। मैं तुम्हें कैसे समझाऊं, ये दुनिया वैसी नहीं है जैसी नज़र आती है। तुम बहुत मासूम हो अफाफ। इसके नरम शिद्दत भरे लहजे पर अफाफ के दिल को कुछ हुआ। तुम तुम सोच भी नहीं सकती, मैं इन चार घंटों में चार सौ मरतबा मरा हूँ, सिर्फ ये सोच करके अगर तुम्हें कुछ हो गया तो। आंसू मुसलसल उसकी आंखों से गिर रहे थे। वो इतना कमज़ोर तो नहीं था। अफाफ उसे पहली बार इतना कमज़ोर देख रही थी। वो तो इसे ऐसी हालत में देखी पहली बार रही थी। वो नहीं जानती थी वो ताहा मीर की ज़िंदगी में क्या अहमियत रखती है। अफाफ बेसाख्ता हाथ बढ़ाया और बोलते ताहा को चुप लग गई। इसे हाथ बढ़ाते ताहा की थोड़ी सी गिरते आंसू को अपनी मुट्ठी में कैद किया। वो बिना पल के झपकाए उसकी कार्रवाई देख रहा था। आप रोते हुए बिल्कुल अच्छे नहीं लगते, वो बेध्यानी में बोल गई। ताहा मुस्कुरा दिया। तो क्या गुस्सा करते अच्छा लगता हूँ? अफाफ इसके सवाल पर जैसे होश में आई, फ़ौरन से दूर हुई। नहीं, मेरा मतलब था, पता नहीं, मैं नहीं जाऊंगी कहीं भी, आप प्लीज़ जाइए यहाँ से। इसकी लो देती नज़रों की तपिश से बचने के लिए अफाफ को इसकी बात मानना ही मकूल लगा। ताहा उसके चेहरे से नज़रें हटाए वहाँ से उठा। That's like my cute little bride. इसकी तरफ मुस्कुराहट उछाले ताहा कमरे से निकल गया ताकि वो भी इजी हो सके। काला घटा टाप अंधेरा हर सू फैला था। आसपास का हो का आलम था, हर तरफ अंधेरे का बसेरा था। ऐसे में इस काली रात में वो बड़ी मलिक हवेली इस अंधेरे को रोशन करने का बास बनी थी। हर तरफ आग फैली हुई थी। मलिक हवेली चारों तरफ से आग की लपटों में थी। बाहर मौजूद गार्ड्स आग को बुझाने की तग दो में नजर आ रहे थे। ऐसे में मलिक हवेली का अंदरूनी मंजर मजीद डरावना नजर आता था। पंद्रह साल marslin दस साल बेहोश amima को सीने से लगाए बाहर निकलने की कोशिश में मसरूफ़ था। वहीं दूसरी तरफ हमज़ा और ज़ारा yahiya और taha को संभाले कोशिशों में मसरूफ़ नजर आए। फैसल तूबा को लिए बैक डोर की तरफ बढ़ा था, जिसे लात मार के खोलते उसने इन सबको बाहर निकाल दिया। फिर खुद आसिया बेगम के कमरे की तरफ भागा। हमज़ा अवन साहब और समीरा बेगम के कमरे की तरफ लपका था। सब बाहर आ चुके थे सिवाय आर्यन, हयाम और azra के। हमज़ा और फैसल फिर से इस आग में कूदे थे और ऊपरी मंजिल की तरफ भागे, जहाँ से हयाम और azra के चीखने की आवाज़ें आ रही थी। आर्यन अपनी कोशिश के बावजूद भी azra के कमरे का दरवाज़ा नहीं खोल पा रहा था। बाकी हवेली की नस्बत इस कमरे को आग ने जैसे अपनी आगोश में ले लिया था। अंदर से आवाज़ें आना बंद हो गई। आर्यन आंसू से भरी आंखें लिए अभी भी सर तोड़ कोशिश कर रहा था। हयाम रोते निढाल हुई थी। फैसल रोती बिलखती हयाम को बाहर ले गया था। हवेली के पिलर एक एक करके गिर रहे थे, जो किसी भयानक और डरावनी फिल्म का मंजर बयान कर रहे थे। बाहर से सबकी चीखों की आवाज़ आ रही थी। azra का कमरा झुलस चुका था। मलिक हवेली की छत गिरती इससे पहले हमज़ा आर्यन को घसीटता बाहर लाया था। नहीं, मुझे छोड़ो, हमज़ा मेरी बेटी अंदर है, मुझे जाने दो, वो मुझे पुकार रही है। आर्यन को काबू करना उनके बस से बाहर हो रहा था। ज़ारा, तूबा और हयाम की आह व पुकार आसमान को छू रही थी। बैठे पिटाई ये कैसा रोग लगा गया था इन्हें, जुल्म की हद हो गई थी। तभी इस पर कमरे की खिड़की किसी ने लात मार के खोली थी। azra जो कारपेट पर बेहोश पड़ी थी, अंदर आते शख्स ने इसके ऊपर से वो आग में लपटा दुपट्टा हटाया था, फिर इसे बाहों में भरे वो वैसे ही हवेली के गार्डन में उतर आया था। azra अभी भी उसकी बाहों में बेहोश थी। वो बला की हसीन थी। मुकाबिल की नीली आंखों में चमक उभरी। खुद को हवा में महसूस करते azra ने आंखें खोल दी। इन नीली आंखों को खुद को तख्ता पाकर वो दम साधे उसे देख रही थी। मुकाबिल ने धीरे धीरे से उसे नरम घास पर बिठाया। azra ने उसकी शर्ट जकड़ी थी, जिससे उस अंधेरे में उसने अजीब चीज़ देखी थी। डेविल, इसके लब हिले। इन नीली आंखों में मजीद चमक उभरी। मैं यहाँ तुम्हारी हिफाजत के लिए हूँ, वो जुमला कहते उसने azra की आंखों के सामने अपना हाथ किया, फिर उसे हवा में लहराया और वो गायब हो गया। azra इस अंधेरे में उसे ढूंढती रह गई। होश में तब आई जब दूसरी तरफ से उसे रोने की आवाज़ें सुनाई दी। वो भाग कर उस साइड गई। अपने माँ बाप को रोते देख इसकी जान अटकी थी। इसे आर्यन की तरफ देखा जिसे हमज़ा हवेली में जाने से रोक रहा था। फिर इसने नज़रें उठाई और दराज हवेली हर तरफ से आग की लपेट में थी, जैसे वो आग इसे खुद में समाने की सही किए बैठी हो। डैड, इसके लब हिले, फिर ज़ोरदार चीख उभरी। आर्यन जो हवेली की तरफ भागा था, इस समेत मलिक हवेली वाले एक के बाद दिगर पलटे। वहाँ azra को सही सलामत पाकर उनकी जान में जैसी जान आई थी। तभी आर्यन azra की तरफ भागा। अब इसने दो कदम उठाए थे, वो दराज हवेली अपने पूरे हजम समेत रूह लजारती और दिल चीरती आवाज़ के साथ ज़मीन बोस हो गई। जो जहाँ था वहीं रह गया। azrha के मुंह से आखिरी पुकार डैड की निकली और वो उठ बैठी। उसे हाथ मार कर लैंप ऑन किया। उसका पूरा जिस्म पसीने में शराबोज था। वो लंबे गहरे सांस भर रही थी। टाइम देखा, सुबह हो चुकी थी। ना जाने कितनी सुबह हो चुकी थी, मगर वो एक रात पीछे नहीं छोड़ रही थी। इसे कंफर्टर उतारा और वॉक करने लगी। खुद को कंपोज किया। मैं यहाँ तुम्हारी हिफाजत के लिए हूँ। जुमला बार बार दफ़ा जहन में गर्दिश करने लगा। उसे जहन झटका, खुद को नफ़ी किया, ख्यालों को झुटलाया, मगर हुआ वही जो किस्मत में था। उसे पानी का ग्लास लबों से लगाया। तो आखिर तुम दस साल बाद पाकिस्तान आ ही गए ब्लैक डेविल। तो azrha Aryan Malik ने कबूल कर लिया था, वही डेविल था, उसका डेविल जिसे वो दस साल से ढूंढ रही थी, जिसके इंतज़ार में उसने दस साल नहीं दस सदियां गुजार दी थी। उसे मोबाइल उठाया, मगर वहाँ पहले से ही तीन मैसेज शो हो रहे थे। इसे मैसेज ओपन किया। जानता हूँ तुम हकीकत जान चुकी हो। हाँ मैं वापस आ गया हूँ, मगर तुमने मुझे पहचानने में देर कर दी। एक दिन आएगा जब तुम्हारा साया भी तुमसे दूर हो जाएगा। फिर तुम तपती धूप में भी खड़ी रहोगी, तब भी तुम इसे वापस नहीं ढूंढ पाओगी। वो आखिरी मैसेज था जो इसे रात दो बजकर बाईस मिनट पर रिसीव हुआ था। क्या ग्यारह साल कम थे इस बिल्ली चूहे के खेल को? इसने स्क्रीन को देखते हुए तासिफ से सोचा सोचा मगर इस बार नहीं डेविल, इस बार azrha Aryan Malik अपनी सिमत तुम्हें भी तपती धूप में लाकर खड़ा करेगी और तुम खुद आओगे। और वो पर अज़म लहजे में बोली। बालों को जोड़ा बनाया और एक नई फरमाइश लिए वो आर्यन के कमरे की तरफ गई थी। आप यहाँ अकेले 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 बैठे क्यों मुस्कुरा रहे हैं? वो जो सुबह सुबह लॉन में वॉक करके वहीं रखे बेंच पर बैठ गया था, अपने पीछे से ताहा की आवाज़ सुनकर बदमज़ा होता उसकी तरफ मुड़ा। सारे मेरे तसव्वुरात की ऐसी की तैसी कर दी तुमने, कमीने। marslin ने उसकी गर्दन दबोच कर कहा तो ताहा उसका बदला मिजाज देखकर दंग रह गया। कहीं बुखार बुखार तो नहीं चढ़ गया आपके दिमाग पर? कौन से तसव्वुरात? हाँ, ताहा ने सामने आते परेशानी से इख्तिसार किया। बुखार नहीं चढ़ा सर पर ताहा? marslin ने गहरी सांस खींचते कहा। इस लड़की का सुरूर सर चढ़कर बोल रहा है, जादूगरनी है वो। आखिर मुझे फंसा ही लिया उसने अपने इश्क के जाल में। उसने सांस हवा के सुपुर्द करते जितनी बेचारगी से कहा, ताहा को इतनी मुश्किल अपनी हंसी कंट्रोल में हो रही थी। एक नंबर की चुड़ैल है, जादूगरनी कहीं की। marslin कहते कहते रुक गया। यार मुझे सुकून नहीं मिल रहा, मुझे उसे देखना है, अभी देखना है। वो बेबसी से कहता उठा ही था। ताहा पेट पर हाथ रख के घास पर गिरा और हंसी से लोट पोट हुआ था। marslin छनप सा गया। उठ जा कमीने, ऐसा भी जोक नहीं सुनाया था मैंने। marslin दांत पीसता ऐसे ठोकर मार कर बोला, दफा हो, तुझसे तो बात ही करना फजूल है।
इसे वैसे ही हंसते देख मरसलीन जाता ताहा जैसे तैसे खुद पर कंट्रोल किए उठा और उसके सामने आया। अच्छा मेरे पास एक प्लान है, सुनेंगे? हाँ सुना। वो फ़ौरन बोला, वैसे मुझे यकीन है अभी भी नहीं आ रहा है कि इस जादूगरनी ने आपको अपने जाल में फंसा लिया है। आखिर इतनी सर तोड़ कोशिशों के बाद मरसलीन का कोई मोड़ नहीं था उसके कह के सुनने का, इसलिए वो अंदर जाने लगा। मगर इससे पहले ही ताहन इस तक पहुंचा और अपना आइडिया सुनाया। तेरा आइडिया कमाल है कमीने, मरसलीन उसे गले लगाते बोला। अब कमीना तो ना कहे, वो मुंह बनाकर बोला। वो कोई मजीद बात करते मरसलीन का मोबाइल बजा और उसने नंबर देखकर कॉल उठाई। चेहरे पर छाई सारी खुशी हवा हुई थी और इसने कुछ भी कहे बगैर कॉल कट कर दी। ताहा ने उसकी तरफ देखा, किसकी कॉल थी? बहादुर खान की। उसके चेहरे पर रकम सर तासरात और गुस्सा देख ताहा को पहला ख्याल उसी शख्स का आया, मुझे मारने की धमकी दे रहा है। मरसलीन ने इस्तिहज़ा कहा, तो अब क्या करेंगे आप? ताहा ने परेशानी से दरियाफ्त किया। दो दिन बाद कोर्ट की हेयरिंग है ताहा, और मैं सिर्फ जाऊंगा नहीं बल्कि जीत कर भी आऊँगा, मरसलीन ने पुख्ता लहजे में कहा और वो अंदर की तरफ चल दिया। पीछे ताहा ने ntasha का नंबर मिलाया था। वो दोनों कैंटीन में बैठे थे, तभी अरसल उसके पास आके बैठा। तूने बात की गुड़िया से? सलाम दुआ भी कोई चीज़ होती है जानी, तू भी सही मेरे घर वालों की तरह उसकी फ़िक्र में घुला जा रहा है। yahiya ने ज़रा गैर संजीदगी से कहा। बकवास बंद कर कमीने, तुझे पता है वो शख्स कैसा है, फिर भी तूने इतने आराम से कैसे बैठा है? अरसल भड़क उठा। तो और क्या करूं, बात करके देख चुका हूँ, वो नहीं सुनती कोई भी बात। तो अब तू क्या चाहता है, उसके पाँव में गिर जाऊं और गिड़गिड़ाऊं कि खुदा का वास्ता मत करो शादी इस इंसान से? yahiya बगैर जगह का ख्याल किए चंघाड़ा। अरसल को गुस्सा करना महंगा पड़ गया। यही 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 तेरा जो गुस्सा है उसे कंट्रोल करना तू सीख ले, अगर तू कुछ बिगड़ेगा नहीं। बाखुदा मेरा गुस्सा काबू में ही है, अगर ना होता तो अब तक मैं उस शख्स के साथ उसे भी आग लगा चुका होता जो खामोखा एक बेगैरत से शादी करने पे तुली हुई है। yahiya ने स्नो नहीं कहा था। अरसल को इसमें बहुत कुछ बदला हुआ नजर आया। yahiya इधर देख मेरी तरफ, अरसल ने जैसे कहा। yahiya ने मुंह फेर लिया। इधर देख कमीने, मुझे बता रात कहाँ गुजार के आया है? उसके गिरबान पकड़े अरसल चीख पड़ा। जहाँ का तू सोच रहा है बिल्कुल वही कर कर गुजर कर आया हूँ, और पी कर भी आया था, बस नशा उतर गया। वो ढिठाई का मुजाहरा करते बोला। तो अरसल ने खींच कर उसके मुंह पर थप्पड़ मारा और हैरत तब हुई जब yahiya चेहरे पर हाथ रखे ऊंचे ऊंचे कहकहे लगाने लगा। आसपास मौजूद लोग हैरत का शिकार हुए उन्हें देख रहे थे। अरसल उसकी हालत के ज़ेर असर इसीलिए लैब में आया था। अब वो हंस नहीं रहा था, सिर्फ खामोश था। अरसल लैब के दरवाज़ा बंद करते उसकी जानिब मुड़ा और जो ही मुड़ा yahiya उसके सीने से लगा रो पड़ा। अरसल ने उसे रोने दिया और जब वो खामोश हुआ तो बोला, तुझे ड्रिंक करने से डॉक्टर ने मना किया था yahiya, मत कर ऐसा, मर जाएगा तू। अरसल की आवाज़ में नमी घुल गई। मुझ जैसे ढीठ इतनी आसानी से नहीं मरते जानी। अभी तक सिर्फ वो मुझसे नफरत के दावे करती थी, मगर अब मुझे लगता है मुझे भी उससे नफरत हो रही है। मुझे अब वो अच्छी नहीं लगती, वो मेरी स्नो वाइट नहीं रही जिसके लिए मैं इंसान बना था।
उसने मुझे फिर से हैवान बना दिया। वो कहती थी, yahiya तुम अपना ख्याल रखा करो, किसी के लिए ना सही मेरे लिए, अपनी स्नो वाइट के लिए। नूर को भुलाना मुश्किल था, मगर मैं उसे खुश रखने के लिए खुश रहने लगा। अंदर मची बर्बादी को दबाता रहा, सिर्फ उसे मुतमईन रखने के लिए। और आज उसने क्या किया मेरे साथ, जिसके लिए मैंने खुद को सर ता पैर पैर बदल दिया, वो मुझसे सिर्फ इसलिए नफरत करने लगी है कि मुझे उससे मोहब्बत नहीं हुई और वो नाराज़ मुझसे। मैंने माफ़ी मांगी ना, और कौन सा मैंने उसे पूरी दुनिया के सामने डरपोक कहा था, सिर्फ तेरे सामने कहा था। तो किस बात की वो मुझे इतनी बड़ी सज़ा दे रही है, जबकि वो खुद मुझे तमाम घर वालों के सामने कई बार जलील कर चुकी है। बस बहुत हुआ, इसे बहुत शौक है ना कुएं में कूदने का, तो वो कूदे, मेरी बला से भाड़ में जाए, जिससे मर्जी शादी करें। अब yahiya मीर उसकी ज़िंदगी में मदाखलत नहीं करेगा। अरसल सिर्फ सुसे सुन रहा था। वो लड़का हर गुजरते दिन के साथ उसकी समझ से बाहर होता जा रहा था। उसे डर तो, तो इस बात का था कि वो गुस्से का तेज़ था, वो खुद को या किसी को भी नुकसान पहुंचा सकता था। वैसे वो लड़की बहुत क्यूट है। हान, कौन सी लड़की? आर्यन मलिक की बेटी azra Malik। जवाब फ़ौरन आया। हैरत है तुम्हें भी कोई अच्छा लगा है। यहान हंस दिया। वैसे मुझे नहीं लगता वो मॉन्स्टर को एक्सेप्ट करेगी। तुम्हें ऐसा क्यों नहीं लगता? जबकि अगर भाई एक बार उस लड़की के सामने मास्क के बगैर चले जाए ना, तो मुझे यकीन है वो लड़की पलकें भी झपकाना भूल जाएगी। रिजेक्ट करना तो दूर की बात है। हान के लहजे में गुरूर था। क्यों, वो कोई फीमेल मॉन्स्टर है जो तुम्हारे इस मॉन्स्टर को देखने के बाद पलकें झपकाना भूल जाएगी? अनीरा टेढ़े मेढ़े मुंह बनाती तन ही से गोया हुई। नहीं, वो फीमेल मॉन्स्टर नहीं, हाँ मगर ये वही लड़की ज़रूर है जिसे ग्यारह साल की उम्र में इस मॉन्स्टर से इश्क हुआ था। What the hell? Anira sir थामे यहान को देख गई। वो लड़की सिकंदर से मोहब्बत करती है। ये वही लड़की है जिसकी वो। अनीरा आगे कुछ कहती यहान की घुरी पर फौरन से बात बदल दी। मगर सिकंदर तो इससे बहुत मोहब्बत नहीं करता, फिर क्यों उसके पीछे पड़ा है? क्योंकि वो सिकंदर हाजिक मुगल की जीत है। मोहब्बत तो वक्ती जज्बा है, मगर जीत अज़ल तक रहती है और मैंने ज़िंदगी में जीत जीतने के अलावा और कुछ नहीं सीखा। अपने पीछे से उसकी भारी आवाज़ सुने अनीरा और हान दोनों पलटे। मतलब आप उसके साथ झूठी मोहब्बत का ड्रामा रचा रहे हैं? वो बेयकीनी से बोली। नहीं, मुख्तसरन कहा गया, मैं मोहब्बत का ड्रामा नहीं रचा रहा, मैं खेल खेल रहा हूँ। ऐसा खेल जिसमें बज़ाहिर जीत azra Malik की होगी, मगर असल खिलाड़ी सिकंदर हाजिक मुगल होगा। वो तनफ़ुर से कहता हंसा, मैं ऐसा कुछ नहीं होने दूंगी। सुना आपने, मैं आपको इस लड़की की ज़िंदगी बर्बाद नहीं करने दूंगी। अनीरा गुस्से की ज़्यादती से चीखने लगी। सिकंदर का भी पारा हाई हुआ। वो अपनी जीत के इतने नज़दीक पहुंचकर हार नहीं सकता था। इसने वेस्ट से गन निकाली और यहान के सर पर रखी थी। जिस दिन तुमने मुझसे बगावत करने की सोची, उस दिन तुम्हारा भाई मेरे हाथों अपनी जान से हाथ धो बैठेगा। यहान मुतमईन सा खड़ा था, जबकि अनीरा आंसुओं से भरी आंखें लिए कभी सिकंदर तो कभी यहान को देख रही थी। रोना बंद करो एनी, सिकंदर ने अपनी नरमी से कहा। एनी नाम उसे सिकंदर की बदौलत ही मिला था। जो हो रहा है बिल्कुल दुरुस्त हो रहा है, तुम वक्त आने पर सब समझ जाओगी। ये जीत ही सब कुछ है हमारे लिए, वो बोलता गया। ये सब कुछ दुरुस्त नहीं हो रहा, ये सिर्फ खुद गर्जी है। ये खेल मत खेले। वो लड़की वाकई में आपसे सच्ची मोहब्बत करती है, मैंने देखी है उसकी आंखों में आपके लिए मोहब्बत। इसे तोड़े मत। वो जैसे इल्तिजा कर रही थी। इस गर्ज से भरपूर दुनिया में बेगर्ज होना मेरी सेहत के लिए मुफीद नहीं है, और तुम मुझे खुद गर्ज कह सकती हो, मगर मैं अपनी जीत नहीं छोड़ सकता। हाँ, फिर आपकी वजह से किसी लड़की का जो वजूद तार तार हो जाए, इसकी कोई फिक्र नहीं होगी आपको? नहीं होगी, क्योंकि खुद गर्ज इंसान सिर्फ अपने बारे में सोचता है। सिकंदर कहता निकल गया। अनीरा की इल्तिजाई नज़रें यहान की तरफ उठती, इसीलिए वो भी अंदर की तरफ बढ़ गया। रात के तकरीबन ग्यारह बज रहे थे जब कोई छुपते छुपाते इस फ्लैट पर आया था। ग्रे हुडी में चेहरा छुपाए वो डुप्लीकेट की यूज़ करता फ्लैट में दाखिल हुआ। सामने ही नताशा सोफे पर बैठी गोद में लैपटॉप रखे मसरूफ सी नजर आई। उसे फ्लैट का दरवाज़ा बंद किया। नताशा उसे देखकर फिर से रुख मोड़ गई। तुम्हें मैंने मना किया था ना यहाँ आने से, इसने मखसूस लहजे की बजाय नरमी से इस्तिफसार किया, जबकि मुकाबिल ने दूसरे सोफे पर रखे कशन को उठाकर पूरी कुव्वत से नताशा के सर में दे मारा। और एक कमीने, ये क्या हरकत थी? नताशा भिपरी शेरनी बनी उस पर धाड़ी जब दूसरा, तीसरा और चौथा कशन भी उसके सर में जा बजा था। मैं कमीना तो तू क्या है? हाँ, फ्रॉड एक नंबर की। मुकाबिल उसके वार से बचता बच चीखा था। मुझे तूने यहाँ बुलाया, मुझे वहाँ फ्लॉप पड़े मिशन में पुराने बैक हीरो की तरह डालकर तू खुद यहाँ आके बैठ गई। तुझे शर्म नहीं आ रही ताशा? मैं तेरी वजह से पाकिस्तान आया था और तूने मेरे साथ क्या किया? उसकी दुहाई सुनते ता नताशा हंसी। हंसना बंद कर बंदरिया कहीं की, वरना सारे दांत तोड़ दूंगा मैं तेरे। अपने आप के लिए लफ्ज़ बंदरिया पर नताशा ने आईब्रो उचकाई। कमीने इंसान, मैंने तुझे यहाँ मिशन कामयाब करने के लिए बुलाया था, फ्लॉप तो तेरी अपनी बेगैरती की वजह से हुआ है। नताशा ने वहीं कशन दे पर देर उसके सर में मारते कहा। इसने भी कशन उठाया। रुक जा, मैंने तुझे कहा था यहाँ आना है, azrha के दिल से इस डेविल की मोहब्बत को ख़त्म करना है, मगर नहीं, तुझसे ये तो हुआ नहीं, बल्कि आने के दो दिन बाद ही अपना दिल ही उस लड़की के कदमों में पटक दिया। वाह वाह, क्या कहने हैं तेरे, तू क्या मिशन फ्लॉप होना होता? नताशा ने उसे घूरते इस्तफसार किया। वो सर झुकाए बैठा रहा। नताशा को इस पर तरस आया। कशन फर्श पर रखे वो इसके करीब कारपेट पर बैठ गई। अब वो इतनी खूबसूरत है कि मुझे इससे मोहब्बत हो गई तो मेरा क्या कसूर, बेचारगी से कहा गया। अहमी कमीने, वो मेरी बहन है। नताशा ने उसके सर में एक और कशन दे मारा। अगर तू मेरा बचपन का दोस्त ना होता तो मैं तेरा इस बात पर कत्ल कर चुकी होती, नताशा ने इतराते कहा। अहमर शजिया नाम है मेरा मैडम, कोई कच्चियाँ गोलियां नहीं खेलता मैं।
और इतना एहसान क्यों जता रही हो? एक तो मैं तेरे लिए इस फ्लॉप मिशन की वजह से पाकिस्तान आया, फिर मलिक वाला में घुसा, इस नखरीली लड़की के नखरे उठाए, यहाँ तक कि दिल भी हार बैठा और मिला भी कुछ नहीं मुझे। वो रवानी में कहता जा रहा था। इस पर मैंने एक इतना बड़ा कारनामा भी कारनामा भी अंजाम दिया। azrha madam को आर्यन सर को कुछ भी बताने से जैसे तैसे रोका। इसे मना किया कि इन तक खबर ना पहुँचने, वरना तू जानती है अगर azrha को या आर्यन सर को मालूम हो जाता ब्लैक डेविल पाकिस्तान में है तो वो क्या करते। फिर गया होता तेरा मिशन तेल लेने, और इस पर तू मेरा एहसान मानने की बजाय मुझे ही नखरे दिखा रही है। वो बात ख़त्म करते गहरे सांस लेते उसे देखने लगा। नताशा आंखों में दुनिया जहां की मासूमियत सजाए उसे देख रही थी। ला हौल वला कुव्वता, मुझसे ऐसे कैसी गुनाह की उम्मीद मत रखना ताशी, वरना मैं किसी गटर में छलांग लगा दूंगा। कुछ याद आने पर अहमर एकदम से चीख के दूर भागा तो नताशा भी उसके पीछे भागी। देख एमी, तूने आज तक मेरी इतनी बार हेल्प की है, ये आखिरी बात मान ले, सारी ज़िंदगी तेरी एहसानमंद रहूंगी। मैं तेरी बात मानने से अच्छा है तेरे हाथों से कत्ल होना पसंद फरमाऊंगा। ताशा, खुदा का वास्ता मुझे इस जहन्नुम में मत घसीट। अहमर किचन में जाता चीख कर बोला, यार इतनी सी बात है, तेरा क्या जाता है, सिर्फ दो महीने लगेंगे, बस इतना भाव क्यों खा रहा है। नताशा के जुमले पर अहमर के हलक में जाता पानी फव्वारे की सूरत में बाहर निकला। दो महीने, वो भी उस लड़की के साथ। तू क्यों मुझे मेंटल असाइलम भेजना चाहती है? सीधा सीधा गोली क्यों नहीं मार देती? मैं कभी उस लड़की से शादी नहीं करूंगा, वो तो ऐसे ही बोल दिया था मैं उसे। मैं बदले की आग में इतना भी अंधा नहीं हुआ कि एक चलती फिरती डेढ़ गज लंबी जबान रखने वाली फितना को अपने गले में ही लटका लूंगा। वो पानी का घूंट भर के वापस से लॉन्ज में आ गया। तू फिर दफा हो जाओ, मुझसे बात ना करना आज के बाद। नताशा भराए हुए लहजे में बोली, देख ये ब्लैकमेलिंग शुरू मत कर। दस साल तक तुझे स्कूल होमवर्क करके देती रही, तेरे साथ अपना टिफ़िन शेयर किया, तेरे लिए जॉब सेलेक्ट की, तुझे तैयारी करवाई, तुझ पर इतना वक्त इमोशन ज़ाया किए और मुझे क्या सुनने को मिला बदले में। इसे फुल एक्टिंग करते दुहाई दी। ओ बस कर, इंडियन ड्रामे की फ्लॉप अदाकारा बहुत मनहूस लग रही है। हाँ अब तू तुझे मनहूस लगूंगी ना। नताशा झूठ मूठ के आंसू पोंछते फिर से बोली, तू क्यों नहीं समझ रही यार, तू नहीं समझ रहा एमी, इस लड़की से शादी मतलब हम बहुत कुछ जान सकते हैं इस डेविल के बारे में। नताशा ने अब की उम्मीद भरी नज़रों से देखते कहा, चल मैं सुबह तक तुझे सोच कर बताता हूँ। जहाँ अहमर बोला वहीं नताशा खुशी से चहकती उसकी बाजू पकड़े चीखी, चिल चिल चिल, इतनी खुशी जश्न पर मत मना। वैसे तेरे इस आइस बेयर का दिमाग आजकल हवाओं में है, वो पूरा का पूरा हवा में है अहमी। नताशा खिलखिलाकर हंसी। चलो तो ज़मीन पर कब ला रही हो इसे? अहमर हंसा तो नताशा उसकी बात का मतलब समझते कशन लेकर भागी थी। कमीने अहमी, दफा हो जाए यहाँ से। वो भी हंसता बाहर को भागा था।
मरसलीन जो गुलाब के फूलों का गुलदस्ता था में नक्स सा तैयार हुए इसके फ्लैट की तरफ आ रहा था। नताशा को किसी और के साथ यूं खिलखिलाकर हंसता देखकर इसका वजूद जल के राख हुआ। वह आगे बढ़कर इसे दबोचता इससे पहले अहमर जा चुका था। नताशा उसे भेजकर पलटी। दूसरी तरफ मरसलीन को इतनी तैयारी के साथ खड़े देख वो ज़रा हैरत में डूबी थी। आइस बियर, तुम यहाँ, वो भी इस वक्त? नताशा ने बज़ाहिर मुस्कुरा कर पूछा। मगर मरसलीन के सख्त तासरात इससे छुपे नहीं थे। क्यों, तुम किसी और के साथ बिजी थी क्या? जवाब भी इतनी ही तेज़ी से आया था। ये फूल मेरे लिए है। नताशा उसकी बात को नज़रअंदाज किए फूल उसके हाथ से उचके फ्लैट में गई थी। मरसलीन भी उसके पीछे आया था और आते ही उसकी कलाई दबोचते रुख अपनी जानिब फेरा। बात को घुमाओ नहीं नताशा, मुझे बताओ वो लड़का कौन था और रात के इस वक्त तुम्हारे फ्लैट में क्या कर रहा था वो? मरसलीन एक तेज़ नज़र बिखरे सामान पर डालकर खड़क लहजे में गोया हुआ। क्या मतलब कौन था और ये किस टोन में तुम मुझसे सवाल कर रहे हो मरसलीन? नताशा हक्का बक्का थी। किस टोन में क्या मतलब है, मुझे बताओ वो कौन था वो? वो गुस्से की ज्यादती से चीख पड़ा। आंखें हर दर्जा लाल हो रही थी। और किस हक से रात की इस पहर वो तुम्हारे फ्लैट पर आया था? यही सब करने के लिए तुम अलग हुई थी क्या? यही ताकि ऐसी खुली आज़ादी से किसी को भी रात के किसी भी वक्त। वो मजूद मज़ीद कुछ कहता, कमरे में थप्पड़ की आवाज़ गूंजी उठी। Shut up, just shut up. उंगली उठाए उसने सख्त तेवरी उसे वार्न किया। क्यों शट अप? हाँ क्यों? मरसलीन भिपरा शेर बने धाड़ा, फूलों को इंतहाई बेदर्दी से ज़मीन पर पटका। था कौन वो जिसकी वजह से तुमने मुझ पर हाथ उठाया है? उसका बस नहीं चल रहा था, वो खुद को कत्ल कर देता या इस लड़की को। गर्दन की रगें तन गई थी, आंखों में अजीब सा सर्द पन नमूदार हुआ था। ये थप्पड़ उसकी वजह से नहीं, तुम्हारी बकवास की वजह से मैंने तुम्हें मारा है मरसलीन शाह। और वो जो कोई भी था मेरे बहुत करीबी था। तुम्हें किसने हक दिया है मुझसे सवाल जवाब करने का? सिर्फ मोहब्बत करती हूँ तुमसे, शौहर नहीं हो तुम मेरे कि तुम्हें हर बात का जवाबदा हो गई मैं। ऐसे यूं आग बगोला होते देख नताशा की तेवरी चढ़ी। वो कैसे बर्दाश्त करती जिस पर वो आंखें बंद करके यकीन करती है, वही शख्स इस पर यूं इल्ज़ाम लगाता। मरसलीन कई लम्हे उसे देखता रहा। उसका दिमाग फ्रीज हो रहा था, हाथ कपकपा रहे थे। नताशा से उसकी गैर होती हालत छुपी नहीं रही थी। मैं गलत था, तुम तुम भी सब जैसी हो, वो लड़खड़ाती आवाज़ में कहता पीछे हुआ। नताशा ने उसकी हालत के बरक्स उसे थामना चाहा। मरसलीन तुम ठीक हो? नताशा उसे छूती मरसलीन झटका खा कर पीछे हुआ। हाथ मत लगाना, घिन आ रही है मुझे तुमसे और तुम्हारी सोच से नफरत हो रही है मुझे खुद से, जिसे तुमसे मोहब्बत हो गई। कितने अरसे लगे थे इस इजहार मोहब्बत को सुनने के लिए, मगर कभी ये ख्वाहिश तो नहीं की थी कि ऐसे लफ्ज़ों में वो इजहार मोहब्बत सुनेगी। ज़ब्त के बावजूद नताशा की आंखें भीग गई। अगर मुझ जैसी लड़की से तुम्हें इतनी ही घिन आ रही है तो तुम यहाँ क्या कर रहे हो मरसलीन? वो एकदम धीमे लहजे में बोली। जाओ यहाँ से, उठाओ अपनी पारसाई और निकल जाओ यहाँ से। वो चीखी नहीं थी ना रोई थी, इसे आंसुओं को गिरने नहीं दिया था।
वो सपाट अंदाज में उसे बस बाहर का रास्ता दिखा चुकी थी। उसकी सुर्ख होती आंखों में नताशा को अपना अक्स झिलमिलाता हुआ महसूस हुआ और फिर वह नज़रें पलट गई। वो चला गया था। नताशा दरवाजे में खड़ी उसे जाता देखती रही, मगर वो नहीं पलटा और वो गायब हो गया। नताशा दरवाजे से ही लगी चेहरा हाथों में छुपाए रो दी। वो बाहर आया जहां ताहा गाड़ी में उसका इंतज़ार कर रहा था। इसे इतनी जल्दी वापस आते देख वो कश्मकश का शिकार हुआ। अभी वो कुछ कहता, वो गाड़ी से उतरता, marslin गाड़ी तक पहुंचने से पहले ही होश हवास से बेगाना हो चुका था। भाई, ताहा हजियानी अंदाज में चीखता इस तक पहुंचा था, मगर marslin जैसे होश में था ही नहीं। इसका सारा जिस्म कांप रहा था, शायद नहीं, यकीनन। ताहा को अपना शक सही साबित होते महसूस हुआ तो वो फ़ौरन से उठाए गाड़ी की तरफ भागा था। वो अंधाधुंध भागती हॉस्पिटल में दाखिल हुई थी। हुलिये से बेनियाज वो पागलों की तरह भाग रही थी। रिसेप्शन से पूछने के बाद वो फर्स्ट फ्लोर की तरफ आई। रात के तकरीबन तीन बज रहे थे जब इसे ताहा की कॉल आई थी और जो खबर उसने सुनाई थी वो नताशा रज़ा की सांसों को रोकने को बाज बनी थी। वो जैसे ही फर्स्ट फ्लोर पर आई, सामने ही ताहा ज़राबी कैफियत में इधर उधर चक्कर काट रहा था। ताहा, marslin कहाँ है? कहाँ है वो? कुछ बोल क्यों नहीं रहे तुम? उसका गिरबान पकड़े वो पागलों जैसी चीख रही थी। वो लम्हा था जब नताशा रज़ा को अपनी दुनिया लूटती हुई लग रही थी। इस पर से उसकी खामोशी इसका दिल बंद करने की तही थी। वो इमरजेंसी में, मुझे बताओ तुमने उनके साथ क्या किया है नताशा? इनकी इस हालत की जिम्मेदार सिर्फ तुम हो। ताहा इसके बाद दोनों बाजू जकड़े चीखा। नताशा के कान साई साई कर रहे थे। इसकी वजह से वो इस हाल में था तो वो मर क्यों नहीं गई? आंसू आंखों से रवाते वो एक टक ताहा को देख रही थी। जवाब दो डैमिट, क्या कहा तुमने भाई से? वो इतनी ज़ोर से चीखा। नताशा अपनी जगह से पीछे हटी। उसे ताहा को इतने गुस्से में पहली बार देखा था। मैं ताहा, प्लीज़ प्लीज़ मुझे बताओ। वो ज़ारो कतार रोती इससे सिर्फ जवाब चाहती थी। ताहा ने अभी कुछ कहने के लिए लब खोले ही थे कि डॉक्टर वार्ड से बाहर आया। आप लोग प्लीज़ यहाँ शोर मत मचाएं, पेशेंट डिस्टर्ब हो रहे हैं। डॉक्टर के कहने पर ताहा ने फ़ौरन माजरत की। डॉक्टर, क्या हुआ है marslin को? वो ठीक तो है ना? इसे कुछ नहीं हुआ है, बताएं मुझे क्या हुआ है उसे? वो बेरब जुमले बोल रही थी। डॉक्टर शायद ताहा की पहचान का था, इसीलिए उसने पहले ताहा की तरफ देखा, जिस पर ताहा ने ज़ब्त से उसका इंटरव्यू करवाया। मेरी कज़न है। इसके जवाब पर डॉक्टर ने सर हिलाते नताशा से कहा, इन्हें एपिलिप्सी बीमारी है, जिसे आमतौर पर लोग एपिलिप्सी कहते हैं। नताशा के पैरों तले से ज़मीन सरकी। वो शॉक्ड हुई। डॉक्टर के बाद ताहा को देखने लगी। मगर ऐसे कभी सर पर कोई चोट लगी नहीं है डॉक्टर। ये बीमारी सिर्फ चोट लगने से नहीं होती मैम, ये एक ट्रामा जैसी होती है और marslin सर पिछले तेरह साल से इस ट्रामा से गुजर रहे हैं। He is my regular patient. Natasha को लगा उसका दिल किसी ने भारी शय के बोझ तले दबा दिया है। बेसाख्ता उसका हाथ दिल के मुकाम पर पहुंचा।
He is my regular patient. वो लफ्ज़ इसके जहन पर हथौड़े बरसा रहे थे। इससे पहले वो गिरती, ताहा ने उसे संभाला और बेंच पर बिठा दिया। नताशा ने सर्द बेगाना नज़रों से उसकी तरफ देखा जो ताहा का दिल चीर रही थी। ऐसे मत देखो, जितने कर्ब को तुम पाँच मिनट से झेल रही हो उससे कई ज़्यादा कर्ब मैं तेरह साल से यहाँ दफन किए हुआ हूँ। ताहा ने सुर्ख आंखों से उसे देखते दिल के मुकाम पर हाथ रखा। वो वो इतनी तकलीफ से गुजरता रहा और किसी ने मुझे कभी बताया नहीं। क्यों किया मेरे साथ तुम लोगों ने ऐसा? ताहा क्यों? नताशा जब्त के बावजूद ऊंचा ऊंचा रोने लगी। ताहा ने बगैर कुछ कहे उसे सीने से लगाया और नताशा उसके हिसार में आते ही फूट फूट कर रो दी। इसने भी उसे रोने दिया। जब रोक कर दिल का हल्का हुआ तो नताशा ने ग्लास डोर से अंदर झांका। वो मशीनों में जकड़ा हुआ था। उसकी हिम्मत जवाब दे रही थी। डॉक्टर का बुलावा आया। वो दोनों कैबिन में पहुंचे। मैंने पहले भी कहा था इन्हें स्ट्रेस से दूर रखें। सर, आपकी ज़रा सी बेएहतियाती ने इन्हें आज मौत के मुंह तक पहुंचा दिया था। डॉक्टर का लहजा सख्त हुआ था। ताहा ने उसे देखा। नताशा शर्मिंदगी से सर झुका गई। आप जानते हैं अगर कुछ देर और वो इस हालत में रहते तो इन्हें ब्रेन हेमरेज भी हो सकता था। डॉक्टर के लफ्ज़ तीर की तरह इन्हें चुप रहे थे। अभी वो कैसे हैं? ताहा हिम्मत करके पूछा। ख़तरे से बाहर है, मगर आज रात अंडर ऑब्जर्वेशन रखेंगे हम इन्हें। डॉक्टर ने बात ख़त्म की। वो दोनों यूं ही शिकस्त खोर से चलते वापस अपनी जगह पर आकर बैठे। तुम मुझसे क्या छुपा रहे हो ताहा? उसका सपाट अंदाज उसे ठिठुरने पर मजबूर कर गया। मैं जानती हूँ ऐसा कुछ ज़रूर है जो मेरे इल्म में नहीं है, जो बहुत भयानक है, जिसकी वजह से आज marslin इतनी तकलीफ़ में है। वो मुझसे झूठ मत कहना ताहा, तुम्हें खुदा का वास्ता है, मुझे बताओ, मैं उसकी तकलीफ़ कम करना चाहती हूँ। उसके लहजे की शिद्दत ऐसी थी जैसे अगर उसे हकीकत मालूम ना हुई वो तो पागल हो जाएगी। तुम पहले गहरी सांस लो नताशा, खुद को संभालो। अगर सच सुनना है तो खुद को मजबूत बनाओ, वरना तुम भाई को कैसे संभालोगी? ताहा ने उसके बाल सहलाते बड़े भाई के जैसे नरमी से कहा था। नताशा ने वैसे ही किया और बच्चों जैसे सवालिया नज़रों से देखने लगी। ये इन दोनों की बात है जब मैं और भाई यूनी में इकट्ठे हुआ करते थे। वो हमारा लास्ट डे था। सब बहुत खुश थे। हम सब ने उस दिन को यादगार बनाने के लिए बहुत कुछ किया था, मगर भाई के लिए वो दिन ऐसे यादगार बनेगा कभी सोचा नहीं था। हमारी यूनी में इस वक्त दो हाई पावरफुल पार्टीज हुआ करती थी। एक के नुमाइंदे भाई थी और दूसरे के हमारे रॉयल किसी अमीर बाप की बिगड़ी औलाद था। यूनी में भाई द फाइटर के नाम से जाने जाते थे। वो कमाल के फाइटर थे और मैं द वीपन के नाम से मशहूर था। सब कहते थे अगर marslin रमीज शाह फाइटर है तो ताहा मीर इसका वेपन है। हमारे वोटर्स और चाहने वाले अब शाम से हमेशा ज़्यादा रहे थे। यही बात थी जो इसे सुकून नहीं लेने देती थी। भाई पढ़ाई से लेकर स्पीचिंग, फाइटिंग, स्पोर्ट्स सब में बेस्ट थे। इसीलिए यूनी के तलबा ही नहीं, टीचर्स भी उनके गिरोदा थे। लड़कियां तो बस उनकी एक नज़र करम पर मर जा मर मिट जाती थी। सब बहुत अच्छा चल रहा था। आखिरी दिन को यादगार बनाने के लिए हम सब ने क्लास में जाकर बोर्ड पर परमानेंट मार्कर से सर्चिंग करने का प्लान बनाया था। सब इंजॉयमेंट में मसरूफ़ थे, इसीलिए ज़्यादातर क्लास खाली थी। भाई और मैं छः दोस्तों के साथ एक खाली क्लास में पहुँचे। सिग्नेचर्स का प्लान बनाया था। सब इंजॉयमेंट में मसरूफ़ थे, इसीलिए ज़्यादातर क्लासेस खाली थी। भाई और मैं छः दोस्तों के साथ एक खाली क्लास में पहुँचे। सिग्नेचर्स वगैरह किए। वाप जब वापस निकले तो भाई को याद आया वो अपना कोट अंदर ही भूल आए हैं। वो वापस गए जबकि हम सब अगली क्लासेस में चले गए थे। तभी उन क्लास में एक अकेला देखकर अबशाम ने चाल चली और अपनी गर्लफ्रेंड को भाई के पीछे भेज दिया। वो जैसे ही अंदर गई, भाई ने उसे देखा तो इन्हें कुछ गलत होने का एहसास हुआ। इससे पहले वो बाहर निकलते इस लड़की ने अपनी बाजू खुद ही चाक कर दी, बाल ख़राब कर दिए, अपने कपड़े जगह जगह से फाड़ने के बाद वो चीखी रो रोती बिलखती बाहर निकली और दुआएं देती लगी। स्टूडेंट्स तमाशा देखने के लिए वहाँ इकट्ठे होने लगे। जब हमें खबर मिली कि अबशाम और भाई की लड़ाई हो गई है, हम भागते वहाँ पहुँचते वहाँ जहाँ वो एक दूसरे से गुत्तम गुत्ता थे। वो लड़की वाहियात इल्ज़ाम लगा रही थी भाई पर कि उन्होंने उसके साथ ज़बरदस्ती करने की कोशिश की है। पहले तो इन्हें कुछ समझ नहीं आया। वो मफलूज होते जहन के साथ तमाम स्टूडेंट्स को देख रहे थे जो चाहिए मगोया करने में मसरूफ़ थे। कुछ का कहना था इन जैसे दरिंदे यहाँ रहने के काबिल नहीं। कुछ बोल रहे थे ऐसे फरिश्ता सिफ्त लोग ही हैवानियत का दूसरा रूप होते हैं। और क्या क्या बताऊं, वो अल्फाज नहीं थे, वो पिघला हुआ सीसा थे जो इनके कानों में लोग उंडेल रहे थे। वो जहर था जिस जिसने उस मासूम से शख्स की ज़िंदगी में इतना जहर घोल दिया कि इसे इंसानों से ही डर लगने लगा। इस मासूम से इंसान का इंसानों से भरोसा उठ गया। बात प्रिंसिपल तक पहुंची। अबशाम चाहता था खबर मीडिया में जाए, मगर जैसे तैसे उन्होंने इसे संभाल लिया। मगर वो एक खरे इंसान थे जिन्हें लोगों पर परखना आता था। इन्हें marslin भाई से ऐसी किसी हरकत की कोई उम्मीद नहीं थी। वो जानते थे ये सब अबशाम की चाल है, मगर हमारे पास कोई प्रूफ नहीं था। वो मसला ठप हो गया। प्रिंसिपल ने मलिक वला में किसी को इस बात की खबर नहीं होने दी। वह आखिरी दिन कयामत की तरह था जो आज तक इन पर गुजर रहा है। वो खामोश हो गए थे। लोगों की तमस्कराना उड़ाती नज़रों और लहजों ने उनके साफ जहन पर ऐसा असर छोड़ा था कि वो दुनिया जहां से कट के रह गई। इन दिनों में हम यूनी के बाद इस्लामाबाद चले गए थे और वहीं से भाई को ये दौरे पड़ना शुरू हुए। उनका जिस्म सख्त होने लगा था। वो होश हवास खो बैठे थे। खाली नज़रों से देखते रहते, कभी कभी गिर पड़ते और फिर ऐसे देखते जैसे वो किसी अलग ही दुनिया में आ गए हों।
इस दिन का असर आज तक इनके जहन पर है। हमने अच्छे साइकोलॉजिस्ट से लेकर बेहतरीन डॉक्टर तक चुना, मगर वो बीमारी जैसे इन्हें चिप चिपक कर रह गई थी। वह हर रात को उठकर बैठ जाते, कभी कभी रोने लगते, वो टूट से गए थे। इन्हें लगता था वो वाकई में कसूरवार है, मगर ऐसा नहीं था। वो खुद से भागने लगे थे। इन दिनों में वक्कास अंकल ने हमारे लिए जब वहाँ बात की तो मरसलीन भाई ने फ़ौरन मना कर दिया। इन्हें खुद से डर लगने लगा था। वो समझते थे वो अच्छे इंसान नहीं है, वो हमारे काबिल नहीं है, इसलिए तो वो तुमसे दूर भागते रहे। विला में सबने इन्हें बहुत डांटा, मगर वो किसी को अपने साथ कोई नाइंसाफ़ी नहीं बता सकते थे, इसीलिए खामोशी से सबकी बातें सुन लेते। क्या तुम ऐसे शख्स की तकलीफ़ का मदावा कर सकती हो जिसने अपनी ज़िंदगी में कभी किसी लड़की को नज़र उठाकर ना देखा हो और ना इन पर किसी लड़की के साथ ज़्यादती करने का इल्ज़ाम लगा दिया जाए? ऐसा पाकिज़ा शख्स किस जिसकी पाकिज़गी को दागदार करके इसे दरिंदा और हैवान जैसे लक़ब सुनाए गए हैं। मैं बहुत सहा है नताशा, मैंने उस शख्स को टूटते देखा है, उसकी ज़ात का ज़र्रा ज़र्रा बिखरते देखा है। यह आसान नहीं होता जब आप किसी एक शख्स के लिए खुद को इसकी अमानत समझकर हमेशा महफूज रखो, मगर कोई आप पर आके बद किरदार का टेक लगा दे, आपको गलत ना होते हुए भी कोई इंसाफ ना दिला सके। मैंने उस शख्स को अपने आप में मरते देखा, मैंने उस शख्स को कह कहो को सिर्फ ज़रा सी मुस्कुराहट में बदलते देखा है। अपनी गुफ्तगू से दूसरों को ज़ेर करने वाले को सिर्फ हूँ हाँ में बात करते सुना है, अपने आप में कैद होते देखा है, खुद से खुद ही को जंग लड़ते देखा है। मैं थक गया हूँ, मैं इन्हें अब और तकलीफ़ में नहीं दे सकता। जिस दिन तुम इन्हें बगैर बताए दुश्मनों के इलाके में घुसी थी, वो रात भी उन्होंने हॉस्पिटल गुजारी थी। वो इस सब से बाहर आ रहे थे, तुम्हें समझने लगे थे। अपने डर पर काबू पाकर उन्होंने तुम्हारी तरफ कदम पर उठाया था, मगर आज उनकी ऐसी हालत मुझे नहीं मालूम तुम दोनों के दरमियान क्या हुआ है, मगर जो भी हुआ है बिल्कुल ठीक नहीं हुआ नताशा। मैं उनकी इतनी ख़राब हालत कभी नहीं देखी। इसके आंसू टिप टिप करते ताहा के हाथों पर गिरते इन्हें झुलसा रहे थे। वो गुमसुम सी बैठी थी, समझ नहीं आ रहा था क्या करे क्या ना करे, इसे क्या जवाब दे। वो बिल्कुल खामोश हो गई थी। ताहा ने भी मज़ीद कुछ नहीं कहा था। मरसली ने धीरे धीरे आंखें खोलने की कोशिश की। सुबह की रोशनी पर्दों को चाक करती कमरे में दाखिल हो रही थी। उसने जैसे ही आंखें खोली, जहन के पर्दे पर रात वाले मंजर एक एक करके जगमगाने लगे। वो यूं ही बुत बना लेटा रहा था। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ पर इसने तिरछी नज़र से इस जानिब देखा। वहाँ ताहा को खड़ा पाकर उसकी नज़रें पल, पलटती इसकी नज़र वापस उसी तरफ मुतवज्जा हुई जहाँ उसके पीछे से नताशा भी आगे आई थी। मरसलीन का दिमाग उसे वहाँ मौजूद देखकर आउट हुआ। मुझे ताहा से अकेले में बात करनी है, सर्द बर्फीले लहजे में कहा गया। नताशा कुछ भी कहे बगैर बाहर निकल गई। ताहा उसके करीब आया। ये क्या कर रही है यहाँ? मुझसे झूठ बोलने की कोशिश मत करना, वरना जान ले लूंगा तेरी। मरसलीन धाड़ा। ताहा हवास बाख्तीजी से उसे देखने लगा, फिर सोचने लगा क्या बोले, क्योंकि अगर मरसलीन को खबर हो जाती कि वो इसे हकीकत बता चुका है तो अगले एक घंटे बाद मस्जिद में उसकी नमाज जनाजा का ऐलान हो रहा होता। ये अभी यहाँ आई है भाई, इसे जो समझ में आया वो बोल गया, मगर क्यों? और इसे किसने बताया मैं यहाँ हूँ? और तूने इसे क्या कहा? आपके नाम एक एनवलप आया था, मैं यहाँ तक इसलिए इसे रिसीव करने के लिए भेज दिया। अभी वो वही लेकर आई थी। आप फिक्र ना करें, मैंने उसे कहा है कि आपको फूड पॉइजन हो गई थी। वो तोते की तरह फर फर बोल रहा था। वो कुछ कहता तभी नताशा एनवलप लिए अंदर आई। ताहा ने मोबाइल कान से लगाया और नताशा के साथ से गुजरते उसके कान में सरगोशी की, अगर तुम नहीं चाहती कल के दिन तुम्हारे होने वाले बहनोई के कुल पड़े जा रहे हो तो मेहरबानी करके सब संभाल लेना, वरना मुझे कोई नहीं बचा पाएगा। वो कहकर बाहर निकल गया। नताशा उसके बेड के करीब आई और एनवलप टेबल पर रख दिया। आपके इस एहसान का बदला मैं फिर कभी चुका दूंगा, इस वक्त यहाँ से चली जाए। इसे बोलते देख मरसलीन यक बाख्ता लहजे में कहता नताशा को मजीद उदास कर गया। तुम एक बार मेरी बात सुनो मरसलीन, वो सिर्फ मेरा दोस्त है, उससे मुझसे काम था कुछ। मैंने आपसे कोई सफाई नहीं मांगी मिस नताशा रज़ा, अब आप जा सकती हैं यहाँ से। इसे अब गुस्सा आ रहा था। वो पाँव पटकती मरसलीन के बेड के करीब पहुंची, इसके ऊपर झुकी चीखी थी, आखिर तुम इतनी ढीठ क्यों हो? गलत बात का इशू बना रहे हो तुम। मरसलीन उसके गुस्से भरी नज़रों में देखता रुख मोड़ गया। मेरी तरफ देखो मरसलीन, माफ़ कर दो मुझे, मेरा ऐसा कोई मकसद नहीं था। मैं तुम्हें हर्ट नहीं करना चाहती थी, ना थप्पड़ मारना चाहती थी। आखिर में उसका लहजा भरा गया। मरसलीन ने उसकी बाजू दबोचे अपने नज़दीक तर कर किया, इतना कि मरसलीन की गर्म सांसों की तपिश नताशा का चेहरा झुलसाने का बायस बनी। वो इतनी नज़दीकी पर आंखें मीच गई। मरसलीन ने सर्द नज़रें उसके चेहरे पर गाड़े अपना चेहरा उसके मज़ीद नज़दीक किया था। तुमने मुझे जो थप्पड़ मारकर मेरी नहीं मेरी मोहब्बत की तौहीन की है नताशा रज़ा, और मैं मरसलीन शाह अपनी मोहब्बत की तौहीन हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगा। दफ़ा हो सकती हो तुम यहाँ से। लफ्ज़ आप वाला भूत जो चढ़ा था वो उतर चुका था। नताशा का पूरा जिस्म लर्ज़ने लगा था। बंद आंखों से मोती टूट कर मरसलीन के सीने पर गिरा। इसके तेज जैसे लफ्ज़ और आंखों में झलकती बेरुखी नताशा को कमज़ोर कर रही थी। वो चाह कर भी उसे सच नहीं बता सकती थी और मरसलीन की नाराज़गी वो किसी सूरत सह नहीं पा रही थी। वो पहली बार नताशा को रोते देख रहा था। उसकी आंखों से बहता गर्म सियाल वो हुनूस छाई संजीदगी से कौफियत में मुब्तला कर रही थी। आंसू बिना बंद किए बहे जा रहे थे। मरसलीन ने अब तक इसकी बाजू दबोच रखी थी। नताशा उसके करीब दूसरा बाजू खुद को मुतवाज़न रखने के लिए इसके सरहाने रखे खड़ी थी। अचानक वार्ड का दरवाज़ा खुला और जो नर्स अंदर आ रही थी, इन्हें देखते ही वहीं से उल्टे पाँव वापस निकल गई। इन दोनों को अभी अपनी हालत का अंदाज़ा हुआ तो एकदम से पीछे हुए थे। तुम बाहर जाके रोने का शगल फरमाओ, मेरे सर पर सवार मत हो, वो तलख लहजे में कहता करवट ले गया। नताशा उसकी पुश्त को घूरती वहीं से निकलती चली गई। इतना भी मैंने नहीं डांटा जितना ये रो रही है, पागल औरत। मरसलीन ने उसे हमेशा से दिया जाने वाला लक़ब दोहराया। ntasha वहाँ से जा चुकी थी। taha और marslin भी डॉक्टर की परमिशन के बाद मलिक वाला पहुँचे थे, जहाँ इस वक्त किसी जंग का समा था। afaf और amima azrha को कशन दे रही थी और azrha madam वो कशन yahiya को इसे मार रही थी जैसे पानीपत की जंग में तलवार चल रही हो। समीरा बेगम और अवन साहब जो कल ही वापस आए थे, वो सर पकड़े बेचारे सोफे पे बैठे थे। औलाद की औलाद भी वैसी ही थी। ये सब क्या हो रहा है? marslin की गर्जदार आवाज़ पर वो चारों अपनी अपनी जगह क्रिस्टल नुमा हो गए थे। marslin कम ही इतने गुस्से में नज़र आता था और इसे इतने गुस्से में देखकर इन सब की जान जाती थी। yahiya थूक निगलते खिसकता marslin ने उसकी गर्दन दबोची। अब क्या किया तुमने? भाई कसम ले ले मुझसे, मुझ जैसा शरीफ इंसान आपको मोमबत्ती लेकर भी ढूंढने से नहीं मिलेगा। उसकी उल्टी बात पर taha का हाथ सर को पहुंचा और marslin ने आंखें घुमाई। आप बताओ रोज़ क्या हुआ है? marslin ने azrha से पूछा जो खड़ी मुंह के जाविये बिगाड़ रही थी। भाई ये हमें शॉपिंग पर लेकर नहीं जा रहा, सिर्फ दो दिन बाकी रह गए और हमने अभी तक कुछ भी नहीं खरीदा। अंदाज़े गुफ्तगू ऐसा था जैसे कोई जुल्म ढा दिया गया हो। marslin मैं इन्हें अकेले भेजने का रिस्क नहीं ले सकता, बेटा आप ले जाओ इन्हें साथ। आर्यन ने बाहर आते marslin को मुखातिब किया, बड़े पापा मैं आज फ्री नहीं हूँ, कल ले जाऊँगा। आज मुझे कोर्ट जाना है, हेयरिंग है। वो तो दो दिन बाद थी ना? जी दो दिन बाद थी, मगर आज ही कोर्ट से नोटिस आया है। अच्छा ठीक है बेटा, ख्याल रखना अपना, इन्हें आप कल लेकर जाना। आर्यन azrha का सर थपथपाते बाहर की जानिब बढ़ गया। हाँ, इसे अदालत पहुंचने की भी मोहलत नहीं मिलनी चाहिए। आज आज का दिन वकील साहब का इस दुनिया में आखिरी होना चाहिए और ऐसा होना चाहिए कि उसके घर वाले क्या इसकी अगली सात पुश्तें भी खान से टकराने का ख्याल भी दिमाग में ना लाए। जला डालो या काट डालो, मगर marslin रमीज शाह बचना नहीं चाहिए। marslin कोर्ट के लिए निकल चुका था। वो जानता था बहादुर खान कुछ भी करेगा ताकि वो अदालत ना पहुंच सके, मगर वो भी marslin रमीज शाह था जिसका कहना था अगर उसे अपनी ज़िंदगी इतनी ही प्यारी होती तो वो कभी इन अदालतों के चक्कर में पड़ता ही नहीं। इसीलिए तो इसने taha को भी सिक्योरिटी भेजने से मना कर दिया था। अभी वो अपने रास्ते पर गाज़मान था। इसने फ्रंट फ्रंट मिरर से बैक व्यू पर नज़र डाली, जहां एक नहीं तीन तीन गाड़ियां उसका पीछा कर रही थी। बहादुर खान अपने इलाके को रईस ज़्यादा मालूम होता था, जिसके मुताबिक इसके इलाके में रहने वाले तमाम लोग इसके ग़ुलाम थे और इन्हें ग़ुलामों में उनकी बेटियां भी शामिल थी जिनको वो इस्तेमाल करके पैरों तले रौंद देता था। मगर ये भी उसकी बदकिस्मती थी कि अब ये मामला marslin रमीज शाह तक पहुंच गया था और वो इन तमाम लड़कियों को हर हाल में इंसाफ दिलाने वाला था और इसकी राह में रुकावट बनने वाले सिर्फ बहादुर खान नहीं बल्कि उसका बाप शज्जाद खान भी था, जो किसी भी तरह ये मामला रफा दफा कर देना चाहता था ताकि उसके ख़ानदान की इज्जत बनी रहे।
मगर मुकाबिल जो शख्स इस बार इनको टकराया था वो कोई और नहीं बल्कि इंसाफ का रखवाला और कानून परस्त इंसान था। वो किसी भी सूरत माफ़ करने वालों में से नहीं था। वो हर हाल में मुजरिम को फांसी के फंदे तक पहुंचाता था, चाहे फिर ऐसे काम में उसकी अपनी जान ही क्यों ना दाव पर लग जाती। वो इनकी परवाह किए बगैर पाँव रेस पर रखे गाड़ी की अदालत की तरफ बढ़ चुका था। जैसे उसने गाड़ी की रफ्तार बढ़ाई, पीछे आते लोगों ने इस बार फायरिंग स्टार्ट कर दी। वो ड्राइविंग में माहिर शख्स इनके हर वार से बचता अपनी मंजिल की तरफ गाजमान था। तभी एक मोटर से गुजरते हैवी बाइक हवा से बातें करती उसकी गाड़ी के करीब आई। तुम्हारे बाराती तुम्हारे पीछे ही है, नताशा ने बाइक की स्पीड बढ़ाते तेज़ आवाज़ में कहा। मगर मैंने उनकी कोई बेटी नहीं भगाई तो मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वो तड़क कर कहता गाड़ी की स्पीड मज़ीद बढ़ा गया। इसके जवाब पर नताशा का मीटर आउट हुआ। वो भी बाइक भगाती गाड़ी के करीब आई। ऐसा करना तो दूर, तुमने अगर सोचा भी तो मैं तुम्हें जहन्नुम रसीद कराऊंगी मरसलीन शाह। मुझे चैलेंज मत करो नताशा रज़ा, मैं वो हूँ जो अगर चाहे तो एक वक्त में दस लड़कियों के दिलों में अपना आप ऐसे बसा सकता हूँ कि वो जिएगी भी तो मेरा नाम लेकर और मरेगी भी तो मुझे याद करके। आज उसकी टोन ही नहीं, वो खुद भी पूरा का पूरा बदला हुआ था। नताशा सामने खाली सड़क को देखती उसकी बात सुनकर कुछ सोचने लगी, फिर उसकी तरफ देखा जो आंखों में अजीब सा तमस्कर लिए ड्राइविंग कर रहा था। चैलेंज एक्सेप्टेड मरसलीन शाह, मगर इसके बाद जो होगा उसकी जिम्मेदार मैं नहीं, हरगिज़ नहीं होंगी। वो आंधी तूफान बनी वहां से गायब हुई। पागल औरत। मरसलीन ने पीछे आते गुंडों को दूर से आते देख गाड़ी की स्पीड बढ़ाई ही थी कि सामने सड़क पर खड़ी बाइक को देखते वो चौकन्ना हुआ, मगर उसके होश तब उड़े जब बाइक के करीब वो दोनों हाथों में गन्स थामे ज़मीन पर घुटना टेके बैठी थी। हेलमेट वैसे ही लगा था। सामने से हटो बेवकूफ़ औरत, मरसलीन चीखा, मगर वो टस से मस ना हुई। मरसलीन ने गाड़ी उसके करीब से जैसे ही गुजारी, नताशा ने पीछे आती गाड़ियों को करीब आते देख दोनों हाथों में पकड़ी गन से इन पर फायरिंग स्टार्ट की थी। इनका निशाना बहुत पक्का था और अगले चंद मिनटों में उनकी तीनों गाड़ियों के टायर से चरचराहट की आवाज़ आई और गाड़ियां सड़क पर गैर मुतवाज़न तरीके से घूमती एक दूसरे में लगी थी। वहीं दूसरी तरफ से ताहा कहीं से नमूदार हुआ और मरसलीन को गाड़ी से उतरते देख हवलदारों को इन सब को गिरफ्तार करने का ऑर्डर देते खुद वहां से नौ दो ग्यारह हो गया, क्योंकि प्लान इसका नहीं नताशा का था, मगर गर्दन मरसलीन के हत्थे उसी की चढ़नी थी। मरसलीन उसे भागते देख तासिफ से नताशा की तरफ मुड़ा जो गन वेस्ट में रखे इससे पहले उसकी गाड़ी की तरफ पहुंचती। आइस भी उसके आधे अल्फाज मुंह में ही दफन हो गए थे। मरसलीन ने उसकी बाजू पकड़ी, खींचकर अपने सामने करते सामने करते गाड़ी से पिन किया था। समझती क्या हो तुम खुद को, हाँ? मरसलीन के सवाल पर नताशा की आंखों में चमक उभरी। वो कुछ कहती मरसलीन उसके मुंह पर धाड़ा। खबरदार अगर कोई फजूल जवाब दिया तो।
जान ले लूँगा तुम्हारी। उसका गुस्सा कम होने के बजाय बढ़ता जा रहा था। तुम्हारी बेरुखी जान ही ले रही है आइस बियर। प्लीज़ माफ़ कर दो ना। ना चाहते हुए भी उसकी आंखें झिलमिलाई। मर्सलीन कौफत से उसके चेहरे को देखता रुख मोड़ गया। माफ़ नहीं कर सकते क्या? वो भराए लहजे में बोली तो मर्सलीन ने रुख फेरते चेहरा उसके इतने नज़दीक किया कि नताशा अगर ज़रा सी हिलती तो इसका चेहरा मर्सलीन के चेहरे से मिस होता। वो जानती थी ये सिर्फ वो सिर्फ उसे मज़ीद तकलीफ़ पहुंचाने के लिए, वो खुद से दूर करने के लिए कर रहा है। मगर नताशा अब किसी सूरत इससे दूर होने का तसव्वुर नहीं करने वाली थी, चाहे फिर मर्सलीन कुछ भी कर गुजरता। मुझे उस शख्स का नाम बताओ जो वहाँ मौजूद था, मैं तुम्हें माफ़ कर दूंगा। मर्सलीन का ठंडा यक लहजा और सांसों की गर्म तपिश नताशा को आंखें खोलने पर मजबूर कर गई। आंसू टूट कर गाल पर फिसला। इसने आज तक खुद को इतना बेबस कभी महसूस नहीं किया था। मर्सलीन ने उसकी फिसलते आंसू को देख बेरुखी से नज़रें फेरी और उसकी मिलतजाई नज़रों को नज़रअंदाज कर गया। मैं तुम पर भरोसा करता था, उसने था पर जोर दिया, मगर अब मुझे तुम्हारे बारे में सोच कर ही सिर्फ तकलीफ़ मिलती है। मैं कैसे करूँ तुम्हें माफ़, मुझे बताओ। मर्सलीन ज़रा सा दूर हटते गोया हुआ। नाराज़गी तो मेरी भी बनती है, तुमने मुझे दूसरी लड़कियों के साथ कंपेयर किया, तुम्हें लड़कियों पर यकीन नहीं है और तुमने मुझे भी इन्हीं में शामिल। नताशा जो चेहरा झुकाए बोले जा रही थी, उसे एकदम से ख्याल आया तो ज़बान फ़कल लगा था, मगर इससे पहले मर्सलीन ने उसकी गर्दन दबोच कर चेहरा ऊपर किया और सपाट नज़रें उसके चेहरे पर गाड़ दी। किस लिहाज से ये बात की है तुमने? जवाब दो, क्या जानती हो तुम जिसकी बिना पर तुमने कहा है कि मुझे लड़कियों पर भरोसा नहीं है? मर्सलीन की संजीदगी और गुस्से से भरी नज़रों की ताब ना लाते इसे खुद को दिल ही दिल में सौ सलवतें सुनाई थी। अगर इसे मालूम हो जाता वो इसके पास्ट के बारे में जानती है तो यकीनन इसके बहनोई के कुल के दिन पड़े जा रहे होते। मेरा मतलब था तुम किसी लड़की से बात नहीं करते और तुम मुझे भी इन्हीं लड़कियों में शामिल कर रहे हो ये सब करके। जैसे तैसे नताशा ने अपनी जान छुड़वानी चाहिए थी। ये सब भी तुम्हारी अपनी वजह से हुआ है, मर्सलीन कहता कोर्ट के लिए निकल गया। तो आज फाइनली तीन हफ्ते से चलने वाला केस मर्सलीन रमेश शाह ने अपनी जहानत और बहादुरी के बलबूते पर जीत ही लिया था और साथ ही इन तमाम लड़कियों को भी इंसाफ दिला चुका था। सबकी मुबारकबाद वसूल करता वो बाहर आया, जहां ताहा गाड़ी के बोनट के साथ टेक लगाए उसके इंतज़ार में खड़ा था। जीत मुबारक हो भाईजान। ताहा उसे जान तभी कहता था जब उसे मुरसलीन हद से ज़्यादा प्यार आ रहा होता। मरसलीन भी मुस्कुराते इसके बगल गिर हुआ। इधर उधर की बातें करते ताहा ने नोट किया वो कुछ परेशान नजर आ रहा था। भाई आप ठीक हैं? हाँ ठीक हूँ, मुख्तसर जवाब आया। नहीं आप मुझे परेशान लग रहे हैं भाई, ताहा ने फिर सवाल किया, जिस पर मरसलीन गहरी सांस भर के रह गया। यार वो लड़की मुझे पागल कर देगी, लहजे में बेबसी थी। कौन सी लड़की भाई? वही जादूगरनी, मरसलीन ने दांत पीस कर कहा। मैंने आज तक इसे इतना कमज़ोर कभी नहीं देखा, मुझे वो ऐसे बिल्कुल अच्छी नहीं लगती। इसे समझ ही नहीं आ रहा था वो अपनी अंदरूनी कैफियत कैसे और किन लफ्ज़ों में बयान करे। मैंने उसे कभी रोते नहीं देखा, मगर आज वो सुबह भी रो रही थी और अभी भी। इसे बात अधूरी छोड़ी।
ताहा मुश्किल सा खड़ा बस उसे सुन रहा था। तो लड़ाई ख़त्म कर ले भाई, वो रो भी तो आपके लिए रही है। उसे आसान सा हल दिया। नहीं, बात कोई और है ताहा, मैंने जब जब उसे धुतकारा है नताशा कभी मेरे पास वापस नहीं आई, मगर अब तो जैसे वो किसी आसेब की तरह चिपक सी गई है मुझे। इसके दिल से अपने लिए मोहब्बत ख़त्म करने के चक्कर में वो लड़की उल्टा मुझे अपने लिए जाल में फंसा चुकी है। वो जादूगरनी है, उसका असर मेरे सर चढ़ के नाच रहा है। मैं नाराज़ रहना चाहता हूँ और इसे रोता भी नहीं देख सकता। वो बोले जा रहा था जब ताहा की नज़रें उसकी दाएं साइड उठी और फिर उसकी पुश्त की जानिब। भाई, अगर आप नहीं चाहते कि अदालत मैदान जंग बने तो एक मिनट के अंदर बगैर पीछे मुड़े गाड़ी में बैठे और निकल जाए यहाँ से। ताहा जितनी सीरियस अंदाज में बोला, मरसलीन को खटपट सी हुई और वो मुड़ गया। अभी वो भागता वानिया बाहें फैलाए उसके गले का हार बनी थी। मरसलीन ने ताहा को खा जाने वाली नज़रों से देखा, जैसे कहना चाहता हूँ थोड़ी देर पहले नहीं बता सकते थे। ताहा ने मरसलीन से नज़रें चुराते नताशा को देखा जो हाथ में बुके पकड़े इसको कामयाबी की मुबारकबाद देने आई थी। इसे किसी लड़की के इतने करीब खड़े देख इसे अपना आप आग में जलता महसूस हुआ था। मरसलीन नताशा को देखता वानिया से दूर हटा। Many many congratulation to you baby, I am happy for you. Vania उसे चिपक कर खड़ी खुशी से चहकी। बेबी की माँ पीछे खड़ी है, अगर तू देख ले तो किसी को देखने लायक नहीं बचेगी।
कभी।
ताहा ने दांत पीस कर कहा। सॉरी, तुमने कुछ कहा क्या ताहा? वानिया उसकी जानिब पलटी। नहीं, मैंने कहा कि कोरोना फैला हुआ है ना, थोड़ा सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखो वरना अगले दिन कब्र में पड़ी मिलोगी। आखिरी जुमला उसने मुंह में ही कहा जो मरसलीन सुन चुका था। Thanks Vania. Natasha का सुर्ख चेहरा देखते वो बमुश्किल बोल पाया था। ये सिर्फ वही जानता था उसे नताशा के गुस्से से किस हद तक डर लगता है। इस जीत की खुशी में एक पार्टी तो बनती है ना बेबी। वो फिर से इससे चिपकी। ताहा ने नागवारियत से उसे देखा और उसकी बाजू पकड़े मरसलीन से दूर खड़ा किया। जी अभी हमें कुछ काम है, आपको इनवाइट ज़रूर करेंगे भाई, अगर कल तक ज़िंदा बच गए तो। इसे गाड़ी की तरफ धक्का देते ताहा भी मुस्कुरा कर कहता गाड़ी में बैठा। नताशा वहाँ से जा चुकी थी। यार ताहा बचा ले मुझे, वरना वो पागल औरत जैसे मुझे देख रही थी ना, मुझे लगता है कच्चा खा जाएगी। मरसली ने दुहाई दी। मैं इसे बोलूँगा भाई कच्चा नहीं पका के खा ले, इसके अलावा मैं आपकी कोई मदद नहीं कर सकता। ताहा ने फकरा उछाला तो मरसली ने उसे घूर कर रह गया। इसे आने वाले वक्त से डर लग रहा था। वो नताशा रजा को जालिस करने के लिए सिर्फ बातें कर सकता था। इन बातों को हकीकत का रूप देना इस बहादुर इंसान मरसलीन रमीज़ शाह के बस से बाहर था। हम कहाँ जा रहे हैं एनी? azrha ने सवाल किया। बस यहीं करीब एक पार्क है, वहाँ तक। वो दोनों पैदल ही वॉक करती जा रही थी। azrha खुली हवा में तरोताज़ा फील कर रही थी। जहनी उलझनों से कुछ देर के लिए छुटकारा सा मिला था। दूसरी तरफ आइसक्रीम वाले को देख अनीरा उसे वहीं छोड़े आइसक्रीम लेने गई। तभी azrha का मोबाइल बजा। उसे अननोन नंबर देखकर कॉल अटेंड की। चेहरा क्यों मुरझाया हुआ है तुम्हारा? वो डेविल का पहला ऐसा सवाल था जिसने azrha की धड़कनों को पहली बार मुंतशिर किया था। नहीं मैं ठीक हूँ, azrha ने बमुश्किल खुद को मुतवाज़न रखते कहा। अगर कोई परेशानी है तो तुम मुझे बता सकती हो, I will help you.
उसका नरम लहजा और अपनायत azrha को कहीं दूर लेकर जा रही थी। वो डेविल का नया रूप था या कोई जाल जिसे अभी वो समझने से कासिर थी। परेशानी तो है सही, एक इंसान है जो बुज़दिलों की तरह छुप रहा है, जिसके लिए दस साल भी कम थे और अब भी मुझसे दूर भाग रहा है। वो एकदम से फट पड़ी। तुम्हें यकीन है वो इंसान बुज़दिल ही है? हाँ मुझे यकीन है, अगर वो ना होता तो मेरे सामने आ जाता, मुझसे यूं छुपता नहीं, azrha ने तेज़ लहजे में कहा। मगर उसने तुम्हें मौका दिया था, तुमने ही इतनी सलाहियत नहीं थी कि तुम इसे पहचान सको। वो बस तुम्हारी सज़ा दे रहा है खुद को ना पहचान पाने की। तो इसे चाहिए था माथे पर ब्लैक डेविल का टेक लगाकर फिरे ताकि मैं उसे पहचान सकूं, क्योंकि मैं कोई विली नहीं हूँ जैसे अल्हाम हो कि मगर मैं तो तुम्हें तुम्हारी खुशबू से भी पहचान सकता हूँ, तो तुम क्यों नहीं? क्या मोहब्बत ये हुनर नहीं सिखाती? इसके भारी गंभीर लहजे पर azrha ने सर झटका। मेरे सामने आओ तो बात करेंगे। बहुत जल्द आऊँगा। इसकी सुनते azrha ने फ़ोन रख दिया था। वो फ्लैट में वापस आई। गुस्सा सातवें आसमान को छू रहा था। वो पागल हो रही थी इस मंजर को सोचते, बस नहीं चल रहा था marslin को गोली मार दे, मगर वो सबक सिखाने की ठान चुकी थी। अहमर को कॉल मिलाई। हेलो एमी। हाँ बोल। तुझे एक लड़की की पिक भेज रही हूँ, इससे लोकेशन से उठा और अपने अड्डे पर रख, बाकी का काम बाद में बताऊंगी। वो तेज़ तेज़ बोली थी। ओ हेलो शैतान की रानी, कौन है तू और मैं कौन हूँ? क्या पागल वागल हो गई है तू? लड़की को उठा अड्डे पर रख। क्या मैं तुझे कोई दो टके का गुंडा नजर आता हूँ या तो को, या तो कोई सीरियल किलर है? पुलिस ऑफिसर हूँ, गैर कानूनी काम नहीं करता। वो एक ही सांस में बोले गया। ntasha ने पास पड़ी दो ग्लास की ट्रे इतनी ज़ोर से फेंकी ज़मीन पर कि अहमर की बोलती मिनटों में बंद हुई। लड़की को उठा के, मेरा मतलब है किडनैप करके कॉल करता हूँ, इसे झट से कहते कॉल रख दी। वो इस वक्त जुनूनी हो रही थी। वो होती भी क्यों ना, जो जुनूनियत और पागलपन की आला मिसाल ntasha रज़ा थी। उसे ज़िंदगी में सिर्फ हासिल करना सीखा था। वो अपनी माँ का दूसरा रूप थी और अब वो marslin Ramiz Shah को भी हमेशा हमेशा के लिए हासिल करने वाली थी। taha और वो दोनों विला पहुंचे। सब नॉर्मल था, मतलब वो फ्लैट गई थी। marslin थका हारा सा कमरे की तरफ बढ़ गया। taha भी कमरे की तरफ जाता। मोबाइल रिंग हुआ, ntasha की कॉल थी। उसे कुछ सोचते कॉल अटेंड की, मगर आगे से जो सुनने को मिला वो उसके होश सलब कर गया। वो अंधाधुन marslin के कमरे की तरफ भागा। शाम के सात बज रहे थे। taha और वो ntasha के फ्लैट के बाहर पहुंचे थे। बेल बजाते काफ़ी टाइम गुजर गया। इन्हें फिक्र ने आन घेरा। भाई मुझे लगता है दरवाज़ा तोड़ना पड़ेगा। taha के कहते ही marslin ने दो ही बार में दरवाज़ा खोला और अंदर दाखिल हुए। फ्लैट अंधेरे में डूबा हुआ था। marslin के दिल को कुछ हुआ। ntasha कहाँ हो तुम? इसकी आवाज़ में नुमाया खौफ था। जवाब दो, क्यों तंग कर रही हो? मैं एक्सप्लेन करूँगा यार, वैसा कुछ नहीं है जो तुम समझ रही हो। वो इस वक्त हर हाल में उसे अपनी नज़रों के सामने देखना चाहता था।
भाई मैं मेन स्विच ढूंढता हूँ। ताहा कहकर फ्लैट से बाहर निकल गया क्योंकि उसका काम ख़त्म हो चुका था। नताशा, मरसलीन के होठों पर उसके नाम की पुकार बेरब्त हुई थी। नताशा पीछे से आते उसके नाक पर रुमाल रखा। वो इसे हटा लेता अगर वो कोई आम बेहोशी वाली दवा होती तो। तकरीबन आधे घंटे बाद मरसलीन को होश आना शुरू हुआ। उसने आंखें खोली तो सामने का मंजर धुंधलाया हुआ था। मजीद कुछ लम्हे लगे, उसने आंखें खोल कर देखा, सामने नताशा गंद माथे से टिकाए बैठी उसे घूर रही थी। मरसलीन ने हिलने की कोशिश की, मगर वो चेयर पर रस्सियों से बंधा हुआ था। उसने नताशा की तरफ देखा, जिसकी आंखें इस वक्त हद से ज़्यादा लाल हो रही थी। ये सब क्या बचपना है नताशा, खोलो मुझे। मरसलीन गुस्से से गोया हुआ, मगर वो यूं ही बैठी थी। अगर तुम्हें लगता है तुम ऐसे मुझे घूर कर डरा लोगी तो हाँ, मुझे वाकई तुमसे डर लग रहा है। आपके मरसलीन ने थूक निगलते कहा। वो जानता था वो लड़की साइको है। उसके मामले में यही वजह थी जो इसे खौफ में मुब्तला करती थी, जिस पर वो हमेशा काबू पा लेता था, मगर आज ऐसा ना हो सका। नताशा तुम पागल हो गई हो, खोलो मुझे। मेरा इस लड़की से कोई ताल्लुक नहीं है। उसकी मुसलसल खामोशी पर वो ज़ोर से चीखा। तुमने मुझे ये पागलपन करने पर मजबूर किया है मरसलीन शाह। वो उसके करीब आती बोली, तुम्हारे पास ज़्यादा वक्त नहीं है, ना ही बातें घुमा फिरा कर बात करने की आदी हूँ। नताशा ने टेबल पर रखा मोबाइल उठाते उसके सामने किया। इस लड़के ने तुम्हें छूने की कोशिश की है और अभी से इस बात की सज़ा मिलेगी। मरसलीन ने गौर से इस वीडियो को देखा जिसमें वानिया नीम बेहोशी की हालत में चेयर पर गुमसुम सी पड़ी थी। तुम्हारा दिमाग चल गया है क्या नताशा? जानो दो इसे, वो जज की बेटी है। वो जज की बेटी हो या मिनिस्टर की? उसकी जुर्रत कैसी हुई तुम्हें हाथ भी लगाने की? जज की बेटी है तो क्या तुम इसकी प्राइवेट प्रॉपर्टी हो? कुछ भी करेगी वो वो हर चीज़ तहस नहस कर दे। वो गुस्से से चिंगारी। मरसलीन ने उसके हालत के बरक्स खुद को आज़ाद करवाना चाहा। इसे जाने दो नताशा, मेरी बात मान लो प्लीज़। गलती मेरी है तो तुम मुझे सज़ा दो। सज़ा तो तुम्हें भी मिलेगी मरसलीन शाह, मगर जिंदा ये भी नहीं रहेगी। वो गुस्से से चिल्लाई, अंदर लाओ इसे। उसकी ऊंची आवाज़ में कहने पर मौलवी साहब अंदर आए। ये मौलवी यहाँ क्या कर रहा है? जिस बारे में तुम सोच रहे हो बिल्कुल वही काम ये यहाँ सर अंजाम देने आए हैं। जवाब धड़ल्ले से आया, तुम क्या करने वाली हो मेरे साथ? वो ज़िंदगी में पहली बार किसी लड़की के सामने खौफ से ही हकलाया। डरो मत, अभी सिर्फ निकाह करूंगी तुम्हारे साथ, आंख दबा कर कहा कहा गया, मगर चेहरे पर फैली हर दर्जा संजीदगी ने मरसलीन का सांस रोका। मैं ये निकाह हरगिज़ नहीं करूँगा नताशा। तुम्हें हर हाल में निकाह करना होगा मरसलीन शाह, वरना तुम्हारी चहेती को मैं जान से मार दूंगी, तुम भी नहीं बचोगे। तो अब तुम में इतनी हिम्मत आ गई कि तुम मुझे भी मारोगी मरसलीन शाह को? मरसलीन ने गुस, कुछ गुस्से और कुछ हैरत से इस्तिफ़सार किया तो नताशा ने गन की नाल उसकी तरफ घुमाई और गोली चला दी। मरसलीन की हल्की सी चीख कमरे में गूंजी। गोली इसके बाजू के आर पार हुई थी। मैं सिर्फ कह नहीं रही, मैं करूँगी भी मरसलीन शाह, क्योंकि तुम सिर्फ मेरे हो। वो पागल हो रही थी। पास खड़ा मौलवी खौफ से कांप रहा था, जबकि मरसलीन शौक था। वो लड़की जो इस पर जान छिड़कती है, इसे कांटा तक नहीं चुभने देती थी, उसने ही उस पर गोली चला दी थी। मैं किसी सूरत निकाह नहीं करूँगा, समझी तुम? जो करना है कर लो।
मरसलीन का मीटर घुमा तो इसने चीख कर कहा। जवाबन नताशा इस्तेहाज़े हंसी। हाँ, गोली मार दो इसे। अहमर को हुक्म देते उसे मोबाइल उसकी तरफ घुमाया, जहाँ सिर्फ वही लड़की नज़र आ रही थी। शूटर सामने नहीं था और वहाँ भी गोली की आवाज़ें गूंजी, साथ लड़की की चीखें भी। मरसलीन ने आंखें फाड़े इस लड़की की बाजू की तरफ देखा जहाँ से खून पानी की तरह बह रहा था। अगर नहीं चाहते अगली गोली इसके दिल के आर पार हो तो मेरी शर्त मान लो। मरसलीन ने बेबसी से उसकी तरफ देखा। मौलवी साहब निकाह शुरू करें। नताशा के कहने पर निकाह शुरू हुआ। पहले मरसलीन से पूछा गया, जिसने नताशा की तरफ खूंखार नज़रों से देखा, क्या आपको ये निकाह कबूल है? वो दूसरी बार भी खामोश रहा। क्या आपको ये निकाह कबूल है? मौलवी साहब ने तीसरी बार पूछा। नताशा ने उठते मरसलीन के माथे पर गन टिकाई। अब बोलो, कबूल है वरना? नताशा ने नाल पर जोर दिया। मरसलीन ने आंखें घुमाई, लंबी सांस भरी, एक नज़र नताशा को देखा और फिर बोल दिया, कबूल है, कबूल है, कबूल है। वो एक ही बार में बोल गया तो आखिर इस जादूगरनी ने उसे आज पूरी तरह से अपनी शिकंजे में फंसा ही लिया। कुछ की किस्मत ऐसी भी लिखी होती है। मरसलीन शाह बस सोच कर रह गया था। मौलवी साहब उसकी तरफ पलटे। नताशा ने इंतहाई इत्मीनान से उसकी आंखों में आंखें डाली। तीन बार कबूल कहा था तो आखिर आज से किस्सा जुदाई ख़त्म हुआ और अब से किस्सा लड़ाई कभी ना ख़त्म होने वाली जंग का आगाज़ होता है। ताहा ताली बजाते बाहर आया। मरसलीन देख उस हैरत में मुब्तला हुआ। मौलवी साहब जा चुका था। देखा भाई, कैसे मेरी मासूम भाभी ने आपको इतनी मासूमियत से अपना बना लिया। हाँ, गन पॉइंट पर। मरसलीन दांत कचकचाए। नताशा हंसी। वो अव्वल दर्जे की मासूम अशरफ अल मखलूकात थी जिसने गन पॉइंट पर ज़बरदस्ती अपने क्रश से निकाह किया था। कमीना इंसान, तू भी इस सब में शामिल था। मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगा। मरसलीन भड़क उठा। मैं अकेला नहीं था, ताहा ने इशारा दिया, जिस पर डॉक्टर असद भी बाहर आए थे। आप भी? वो गश खाने को था। आपकी मिसेस ने बताया था आप बहुत ढीठ हैं, एक गोली तो आपको ज़रूर मारनी पड़ेगी, इसलिए मैं भी गवाह के तौर पर आपकी मरहम पट्टी करने चला आया। वह से मरसलीन ने नताशा की तरफ खा जाने वाली नज़रों से देखा। सब कुछ प्लान के मुताबिक हुआ था। इस लड़की को छोड़ दो, अब वो ऑलरेडी जा चुकी है। नताशा ने एहसान करने वाले अंदाज में बताया। नताशा मोबाइल लिए बालकनी में आई और अहमर को इंस्ट्रक्शन देने लगी। डॉक्टर उसकी मरहम पट्टी के साथ मुबारकबाद देता जा चुका था। ता, ताहा उसके हत्थे चढ़ता उसने भी निकलने में ही आफियत जानी और फ्लैट में सिर्फ वो दोनों ही थे। नताशा वापस आई तो मरसलीन सोफे से टेक लगाए आंखें मूंदे लेटने वाले अंदाज में बैठा था। गन और मोबाइल टेबल पर रखते हुए इसके पास आई। ये लो पेन किलर ले लो, दर्द कम हो जाएगा। नताशा ने पानी का ग्लास और मेडिसिन उसकी तरफ बढ़ाई। मरसलीन ने आंखें खोली और उसका हाथ जोर से झटका। ग्लास ज़मीन पर गिरते चूर चूर हो गया। जिसकी ज़िंदगी में तुम जैसी लड़की होगी इस पर तो इन दवाओं का असर भी नहीं होगा, वो गुस्से से बोला। नताशा सिर्फ उसे देखती रही। अगले ही पल वो मरसलीन के पास से बैठती उसके सीने पर सर रख गई। मरसलीन का सांस अटका। वो चंद लम्हे साकित बैठा रहा। मैं कभी तुमसे लड़ाई नहीं करूंगी, ना ही तुम्हें थप्पड़ मारूंगी, ना ही तुम पर गोली चलाऊंगी। बस आखिरी बार मुझे इन सब के लिए माफ़ कर दो। वो रो रही थी। अगर तुम्हें लगता है तुम्हारी इन आंसुओं से मैं पिघल जाऊंगा तो तुम्हारी भूल है, मैं नहीं मानूंगा।
वो ज़िद्दी अंदाज में बोला, मैं मना लूँगी, मैं नहीं मानूंगा। वो नज़रें फेर गया। मैं बहुत ज़िद्दी हूँ तो मैं भी बहुत ढीठ हूँ। मैं तुम्हारी बीवी हूँ, नताशा ने उसका कॉलर दबोचते कहा, तो मैं भी तुम्हारा शौहर हूँ। कहते वो रुक गया। नताशा उसकी ज़बान से फिसलते लफ्ज़ को सुनती गहरा मुस्कुराई। मरसलीन ने पहली बार बकौर उसके चेहरे पर फैली मुस्कुराहट को देखा। इसे वो बहुत भली लगी थी। नताशा ने उसकी आंखों को हौले से उंगली के पूरों से छुआ। मरसलीन ने उसके ठंडे लम्स पर आंखें मूंद ली। उसकी आंखें सुर्ख हो रही थी। सो जाओ, थोड़ी देर तुम्हें रेस्ट की ज़रूरत है। नताशा उसकी आंखों को छूते कहकर उठी ही थी कि बेसाख्ता बिला इख्तियार मिस मरसलीन ने उसकी कलाई थामे अपने पास वापस बिठाया। वो खामोश सी यकटक उसे देख रही थी। शायद वो अपने अंदर की हालत से कंफ्यूज था। वो बोलना तो चाहता था मगर कुछ कहने की सकत में नहीं था। नताशा ने उसके चेहरे के करीब हाथ रखते झुककर अकीदत से उसकी दोनों आंखों पर लब रखे। उसने फिर से आंखें मूंद ली। उसका लम्स रूह को सुकून बख्श रहा था। दिल पर ठंडी फुहार जैसा था। मरसलीन ने इतने अरसे बाद सुकून की सांस खारिज की थी। इस लड़की की मोहब्बत में वो पिघल रहा था। उसका गुस्सा, अन्ना, ढिटाई सब कहीं दफन हो गई थी। तुम बहुत बुरी हो, वो काफ़ी देर बाद बोला। नताशा के लब मुस्कुराहट में ढल गए। मैं अच्छी बन जाऊंगी तुम्हारे लिए, कहते हुए इसके पास से उठी। मरसलीन उसे नज़र भर के देखता वहीं लेटे आंखें बंद कर गया। उसे नींद की ज़रूरत थी। नताशा ने कंफर्टर ला के उस पर दिया। अरसल की इतनी मिन्नतों के बाद आज वो एक बार फिर कोशिश करने आया था। मरसलीन विला में मौजूद नहीं था, जिसका फ़ायदा उठाते yahiya amima के कमरे में आया, जहां वो किसी किताब का मुताला करने में मसरूफ़ थी। उसे दरवाज़ा खटखटाया। amima ने मुड़कर देखा। उसके चेहरे पर नागवारी छा गई जो yahiya से छुपी नहीं रही थी। वो उठती दरवाजे के पास आई और उसे बंद करती yahiya दरवाज़ा खोले अंदर आ गया। ये क्या बदतमीज़ी है, अभी के अभी मेरे कमरे से बाहर जाओ, दफ़ा हो यहाँ से। amima ने बाहर की तरफ इशारा कर दिया। मैं दो मिनट बात करने आया हूँ, सिर्फ वो सुन लो, फिर चला जाऊँगा, इसने इंतहाई इत्मीनान से कहा, क्योंकि amima का ऐसा रवैया अब मामूल बन चुका था। मैंने पहले भी कहा है, ये तुम्हारी ज़िंदगी नहीं, इसे मैं जैसे भी जीऊँ ये मेरी मर्ज़ी है, इसके सामने आते सपाट अंदाज में कहा गया। yahiya ने अगले ही पल उसकी बाजू दबोचे दीवार से पिन किया। समझने क्या लगी हो तुम खुद को, एक मोहब्बत ना मिलने का इतना शौक के खुद को खाई में धकेलने जा रही हो। amima का इसका काटदार लहजा चुभा था। अगर तुम समझती हो कि ये सब करके तुम मुझे तकलीफ दे पाओगी तो अफसोस है, ये सिर्फ तुम्हारी सोच ही रहेगी। अलबत्ता ये सब करके तुम मुझे खुद से नफरत करने पर मजबूर कर रही हो तो करो ना नफरत yahiya मीर, करो नफरत, किसने रोका है तुम्हें। पर अगर तुम्हें ये लगता है कि वो लड़की जो तुम्हारी मोहब्बत ना मिलने पर नहीं मरी उसे तुम्हारी नफरत से कोई फ़र्क पड़ेगा तो ये तुम्हारी सिर्फ सोच है। उसी के अंदाज में तड़क कर कहती वो इसे धक्का देती। yahiya ने अपने सीने पर हाथ रखे उसके दोनों हाथ जकड़े थे। उसे amima के रवैये पर दिली अफसोस हो रहा था। ये सिर्फ वही जानता था वो कैसे जब्त किए हुए था। आखिरी बार समझा रहा हूँ amima शाह, अपनी ज़िंदगी को जहन्नुम मत बनाओ, इसे इंतहाई संजीदगी से कहा। आज पहली बार amima को अपना नाम इतना बुरा लगा। आंखें बेसाख्ता झिलमिलाई थी। मेरी ज़िंदगी को जहन्नुम बनाने वाले सिर्फ तुम हो, सिर्फ तुम।
वो जिस अंदाज में चीखी, yahiya शशदर खड़ा उसे देखे गया। उसके जिस्म में दर्द की लहर सी उठी। अल्लाह करे मर जाओ तुम। वो ज़ब्त के बावजूद बहुत गलत कह गई थी और इसे लगा वो वाकई में मर गया है। दिल में अजीब सा दर्द उठने लगा। आंखों के किनारे भीगे थे। yahiya मफलूज होते जहन के साथ बाहर निकल गया। तुम फ्रेश हो जाओ, मैं तुम्हारे लिए कॉफ़ी बनाती हूँ। तुमने मुझे उठाया क्यों नहीं? मैं यहीं सो गया था। मम्मा परेशान हुई होगी। वो भी उठा। नहीं, ताहा ने वहाँ सब संभाल लिया था। उसे आम से अंदाज में कहा, तुम कॉफ़ी नहीं बनाओ, मैं वापस जा रहा हूँ। फ्रेश हो जाओ फिर चले जाना। वो मसरूफ़ से अंदाज में बोली, फ्रेश होके क्या तुम्हारे कपड़े पहनूंगा? marslin ने फाड़ खाने वाले अंदाज में कहा। ntasha ने आंखें घुमाई। ताहा ने तुम्हारा ड्रेस भिजवा दिया था। वो बोलती फ्रिज खोल कर खड़ी हो गई। ये कमीना कभी नहीं सुधर सकता। इसे नोट किया, वो इसे देख नहीं रही। वो भी सर झटकते फ्रेश होने चला गया। फ्रेश होकर वापस आया तो ntasha भी फ्रेश हुई किचन में खड़ी कॉफ़ी मग में डाल रही थी। पुष्ट पर उसके गीले बाल जा बजा बिखरे हुए थे। सफ़ेद रंग, साफ शफाफ चेहरा, सुर्ख रंग की टी शर्ट के साथ सफ़ेद जीन्स में मलबूस वो सादगी में मिस पर कयामत ढा रही थी। पता नहीं क्या होता जा रहा है मुझे। वो सर झटकाते हुए बड़बड़ाया। इसकी नज़रों के जाविये ही नहीं बल्कि दिल के राह भी इस लड़की की जानिब पलट पलट कर जा रहे थे। तुम फ्रेश हो गए? ये ntasha उसकी बड़बड़ाहट पर पलटी, मगर उसे शर्ट लेस देखते उसके बाकी के अल्फाज हलक में ही रह गए। वो बाजू की पट्टी कर दूं वरना शर्ट खराब हो जाएगी। marslin ने टॉवल सोफे पर फेंकते उसकी भटकती नज़रों का मफहूम समझते कहा। ntasha हाँ में सर हिलाते फर्स्ट एड बॉक्स लेकर उसके पास आई और पट्टी करने लगी। उसके पास से आती खुशबू marslin के नथनों से टकराई। उसने बाजू पकड़े ntasha को अपने करीब किया और उसके बालों में चेहरा छुपाया। ntasha के हाथ उसकी कुर्बत पर कपकपाए। वह बमुश्किल खुद को नॉर्मल रख रही थी। तुम मुझे नजर नज़रअंदाज क्यों कर रही हो? उसकी ठोड़ी को पकड़े उसका चेहरा ऊपर किए वो मध्यम लहजे में बोला, क्योंकि मैं जानती हूँ ये सब तुम मुझे तंग करने के लिए कर रहे हो। ntasha ने उसकी नज़रों की ताब ना लाते चेहरा मोड़ा। क्या कर रहा हूँ मैं? गंभीर लहजा, यही बार बार यूं तुम्हारा करीब आना, क्योंकि मैं जानती हूँ तुम नाराज़गी में कभी मेरे पास नहीं आते। इंटरेस्टिंग, अच्छा लगा सुन सुन कर के तुम मुझे पहचानती हो। marslin की आंखों में चमक उभरी। ntasha उसे देखने पर मजबूर हो गई। पर अगर मैं कहूँ मैं ये सब नाराज़गी में नहीं कर रहा तो? इसकी ठोड़ी को पकड़े उसने ntasha का चेहरा अपने मजीद करीब किया। ntasha का चेहरा सुर्ख हुआ। हमें जाना चाहिए, azrha की तीन कॉल्स आ चुकी हैं। वो घबराई। marslin ने दिलचस्पी से उसके चेहरे पर आते जाते रंगों को देखा। इतनी क्या जल्दी है? निकाह ज़बरदस्ती का सही, मगर तोहफ़ा तो फिर भी तुम्हारा बनता है। marslin ने कहते झुकते उसके गाल पर नाक रगड़ी थी। ntasha उसकी कुर्बत में पिघल रही थी। उसका दिल पसलियां तोड़ते बाहर आने को था। वो इसे धक्का देती दूर हटी।
मैं बाहर वेट कर रही हूँ तुम्हारा। वो बैग उठाए बाहर भागी, पीछे कमरे में मरसलीन का जानदार कहका गूंजा था। वो दोनों जैसे ही विला पहुँचे तो अंदर से आते शोर गुल ने इनका इस्तकबाल किया। नताशा उसे नजरें चुराते अंदर को भागती। मरसलीन ने उसकी कलाई दबोचते अपनी जानिब खींचा। ये ये क्या कर रहे हो तुम? कोई देख लेगा मरसलीन? नताशा ने इधर उधर दे, देखते नजरें दौड़ाई। मरसलीन के होठों पर तबस्सुम फैला। निकाह तुमने अपनी मर्ज़ी से किया, अब मुझे झेलना भी तुम्हारे ज़िम्मे है। जहाँ सब जैसे मेरा दिल करेगा मैं करीब आऊँगा। तुमने संभालना और मुझे संभालना कैसे है, ये तुम्हारा हेडिक है। मतलब तुम मुझसे बदला ले रहे हो ज़बरदस्ती निकाह करने पर? नताशा ने आगे पटपटाई, यही समझ लो। मरसलीन ने झुकते उसके गाल पर लब रगे और पीछे हट गया। उसने आँख विंग की, मगर नताशा तो इसकी हरकत पर हक्का बक्का खड़ी थी। वह अंदर की तरफ बढ़ते ताहा बाहर पहुंच गया। मालूम है कल ही नया नया आप दोनों का निकाह हुआ है, मतलब ये तो नहीं कि आप ऐसी नेवली मैरिड कपल की तरह हमें इंतज़ार की घड़ी में सुइयों की तरह लटका दे। तो तू बाज आजा फजूल की बकवास से। मरसलीन ने उसकी गर्दन दबोचे कहा तो वो नताशा की तरफ मुड़ा। कैसी भाभी हो तुम, अपने देवर को मार खाते देख रही हो। मेरा कोई देवर नहीं है, वो नरोटेपन से कहती अंदर की तरफ बढ़ी। शौहर क्या मिला, इस लड़की ने तो मिजाज ही बदल गए या खुदाया। ताहा ने हाँक लगाते कहा तो वो शट आप बोल कर चली गई। मैंने पहली बार इस खूंखार शेरनी को शर्माते देखा है भाई। ताहा के बाद उसका भी कहकहा गूंजा। वो मुतमईन सा अंदर की तरफ बढ़ा। हर तरफ खुशियाँ ही खुशियाँ थी। सो आपको नॉवल कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। बताएं मुझे कि गन पॉइंट पर निकाह आपको किस तरह से लगा है। मुझे कमेंट करके ज़रूर अपनी राय दें। लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब भी करें और अपना बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़।